मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं इस क्लास को और इस क्लास में Set 6 इंटरमीडिएट गणित 2018 के आगे के प्रश्नों को हल करवाएंगे। और पिछली क्लास में Set 6 के प्रश्न 1 से 6 तक कंप्लीट करवा चुके हैं। जिन बच्चों ने Set 6 के प्रश्न 1 से 6 तक कंप्लीट नहीं किए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना और इस क्लास में Set 6 कंप्लीट करवा देंगे। तो अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो इंतजार खत्म हुआ, उड़ाते हैं वन बाय वन प्रश्नों का गर्दा। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा प्रश्न सातवें का का बताया गया है अनिश्चित समाकलन का मान ज्ञात कीजिए। पहले आपको फोर जी ट्रिक से आंसर से निकलवाएंगे, उसके बाद बेसिक से हल करवा देंगे। तो देख लो यहाँ पे फोर जी ट्रिक पहले आपको जनरल फॉर्म में बता देते हैं, उसके बाद इसका गर्दा उड़ा देंगे। तो देख लो यहाँ पे जनरल फॉर्म। मेरे प्यारे बच्चों यहां पर आपको क्या दिख रहा है, द्विघात फलन। तो द्विघात फलन में हम आपको बताएंगे करना क्या है, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस सी, ठीक है। यहां पर डी का मान आएगा जीरो से बड़ा, तो डी क्या बोलते हैं, विविक्त कर। मेरे प्यारे बच्चों डी को क्या बोलते हैं, विविक्त कर। द्विघात फलन से डी का मान जीरो से बड़ा आ जाए तब आपको डायरेक्ट आंसर शीट बता देना है। One upon root of D log mod कम मान और नीचे ज्यादा मान, ठीक है। अब आपको क्या करना है, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का तेरह एक्स माइनस का दस, यहां से क्या करना है, डी का मान निकाल लेना है विविक्त कर, ठीक है। डी बराबर B square minus four A C, ये तो याद होगा। आपको क्या करना है, बी का मान यहां से मिलेगा, ए का मान यहां से मिलेगा और सी का मान अचर पद से मिलेगा, ठीक है। हम बी का मान रखते हैं तेरह, ठीक है, माइनस फोर, ए का मान देख लो, एक्स स्क्वायर का गुणांक उठा लो, कितना मिला तीन, अचर पद उठा लो, यहाँ पे कितना दिख रहा है माइनस का दस, ठीक है। तेरह का स्क्वायर एक उनहत्तर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार तीन बारह दशमलव एक सौ बीस, कितना आया दो सौ नवासी। तो मेरे प्यारे बच्चों डी के स्थान पर आप दो सौ नवासी रख लो, ठीक है। तो सत्रह निकलेगा बाहर, लेकिन यहाँ पर लॉग के बाद में जो मापांक में है कम मान ज्यादा मान, इसको कहाँ से रखोगे हम आपको बताते हैं। थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का तेरह एक्स माइनस दस है, इसके गुणनखंड कर लो, ठीक है, तो कम मान और ज़्यादा मान पता चल जाएगा। तो देख लो यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का तेरह एक्स माइनस का दस, ठीक है, दस तिया तीस, ठीक है, तीस मिला है, दो संख्या बताओ, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है। थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का पंद्रह एक्स और माइनस का दो एक्स माइनस का दस, ठीक है, इसमें कॉमन ले लो, क्या मिला, थ्री एक्स मिल गया, तो एक्स प्लस का पंद्रह माइनस का दो ले लो, तीन थ्री एक्स कॉमन ले लिया, एक्स प्लस का पाँच माइनस का दो ले लो, तो एक्स प्लस का पाँच, ठीक है। तो इसको हम रफ कर देते हैं। अब देखो यहाँ पे कितना मिला, एक्स प्लस का पाँच और थ्री एक्स माइनस का दो। अब मेरे प्यारे बच्चों आपको क्या करना है, इसको उठाना है, माइनस का दो और यहाँ पे कितना प्लस का पाँच, ठीक है। ऐसे करके आपको कम मान और ज़्यादा मान पता चल जाएगा। तो माइनस दो उठाया, यहाँ पे प्लस का पाँच उठाया। अब कम मान बताओ, यही तो है माइनस का दो और ज़्यादा ये, तो आपको क्या करना है, कम वाला ऊपर ब्रैकेट रखना है और ज़्यादा वाला नीचे। तो थ्री एक्स माइनस टू ऊपर आएगा, ठीक है। डी का मान दो सौ नवासी यहाँ पे रखो, सत्रह निकलेगा, ठीक है। लॉग, अब देखो माइनस दो का कौन सा ब्रैकेट है, ये है, तो थ्री एक्स माइनस का दो अपान ज़्यादा प्लस है पाँच, तो प्लस पाँच का ये ब्रैकेट है, तो एक्स प्लस का पाँच और प्लस का सी, ये आंसर शीट आ गई फोर जी ट्रिक से। तो इतनी आंसर शीट हम निकालेंगे। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं वन अपान सत्रह, इतनी ही आंसर शीट हम मेरे प्यारे बच्चों निकलेगी। तो थ्री एक्स माइनस का दो और बटे में आपको लिख लेना है एक्स प्लस का पाँच, ठीक है। जल्दी नोट कर लो इतना। अब गर्दा हम उड़ाते हैं, किसका उड़ाएंगे गर्दा, इसका उड़ाएंगे। चलो भाई इसको हम रफ कर देते हैं, थोड़ा रेबिट फाइल ले लेते हैं इसको, नहीं आप कहोगे ज़्यादा टाइम सर लग रहा है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ढिंका चिका नहीं करवाने आए हैं। बहुत से टीचर जो है आते हैं पंद्रह मिनट बातें करते हैं, मैं बातें नहीं करता हूँ, मैं आया हूँ पढ़ाने के लिए, मैं आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो थोड़ा रेबिट फायर इसको ले लेते हैं, फोर जी ट्रिक से आंसर शीट तो पता चल गई ना, ऐसे ही निकाल लेना है जब पेपर देने जाना, अगर मिल जाए द्विघात फलन, ठीक है, ऐसे ही निकाल लेना फोर जी ट्रिक से आंसर शीट। और फिर बाद में आपको हम तो लगवा ही देंगे बेसिक से, बाई चांस पेपर में अगर गलती भी हो जाए बीच में तो आंसर शीट तो पता ही है, रख देना, पूरे ही नंबर मिलेंगे, एक नंबर नहीं कटेगा अगर मिस प्रिंट हो जाती है आपसे बीच में कहीं, ठीक ठीक है, कैलकुलेशन में, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं सातवें का काका हल आई के बराबर लिख लो, ठीक है। तो आई बराबर one upon three x square plus का तेरह एक्स माइनस का दस, ठीक है। आई बराबर गुणनखंड कर लो, अभी गुणनखंड किए थे, यहाँ पर भी करना पड़ेंगे। तो थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का पंद्रह एक्स माइनस का दो एक्स माइनस का दस डी एक्स, ठीक है। आई बराबर वन अपॉन कॉमन ले लो, थ्री एक्स मिल गया तो एक्स प्लस का पाँच, इन दो बाद वाले पदों में माइनस दो मिल गया, एक्स प्लस का पाँच और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। तो आई बराबर वन अपॉन एक्स प्लस का पाँच एक ब्रैकेट में लिख लो, बचा हुआ दूसरे ब्रैकेट में लिख लो और डी एक्स। अब मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर बताओ कितने ब्रैकेट दिख रहे हैं अपान में, दो दिख रहे हैं। हमने आपको बताया था हर में दो या दो से ज़्यादा ब्रैकेट दिख जाए तो आंशिक भिन्न का यूज करके इसका समाकलन करना है। अब आंशिक भिन्न भी दो तरीके से यूज होती है, देख लो यहाँ पे शॉर्ट में और लॉन्ग में। तो आंशिक भिन्न शॉर्ट में यूज होती है और लॉन्ग में यूज होती है। बताते हैं शॉर्ट में इसका मतलब है एबीसी के मान डायरेक्ट निकलेंगे, और लॉन्ग में अगर आंशिक भिन्न यूज करते हैं तो एबीसी के मान डायरेक्ट नहीं निकलते हैं। तो देखेंगे लॉन्ग में यूज होगी कि शॉर्ट में, तो कितनी शर्तें हैं, दो शर्तें हैं। अगर दोनों ही शर्त सत्य हैं तो शॉर्ट में आपको यूज करना है आंशिक भिन्न, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर एक्स की घात देखेंगे। तो यहाँ पर देखो पहले ब्रैकेट में एक्स की अधिकतम घात एक मिली, ठीक है। अब दूसरे वाले ब्रैकेट में देख लो एक्स की अधिकतम घात कितनी मिली, वन मिली, ठीक है। समझ में आ रहा, पहली शर्त सत्य हो गई। अब उसके बाद दूसरी शर्त क्या होती है, होल ब्रैकेट, पूरा ब्रैकेट, पूरा ब्रैकेट देखेंगे और उसकी होल घात। तो पूरा ब्रैकेट देखो और उसकी होल घात कितनी मिली, वन मिली, ठीक है। इस ब्रैकेट की होल घात देखो दूसरे वाले वन मिली। तो देखो दोनों ही शर्तें क्या हैं, सत्य है, सत्य हैं तो शॉर्ट में यूज होगी, लॉन्ग में नहीं यूज होगी। अब एबीसी के मान डायरेक्ट निकलेंगे, ये ट्रिक है, ठीक है, ये आपको समझना है, नहीं तो बहुत सारे टीचर जो पचास रुपए के होते हैं वो तीन चार पन्ने भर देते हैं आंशिक भिन्न। हमने पढ़ाई है, पढ़ लेना, प्ले लिस्ट में कंप्लीट मिल जाएगी, मज़ा आ जाएगा, गर्दा उड़ेगा भाई आंशिक भिन्न का। अब देखो यहाँ पे हम आगे बढ़ाते हैं, तो यहीं पे देख लो भाई आई बराबर आपको लिखना पड़ेगा, यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, आंशिक भिन्नों में वियोजित करने पर, आंशिक भिन्नों में वियोजित करने पर, ठीक है। तो देख लो यहाँ पे पहले ब्रैकेट के लिए कैसे लिखोगे, x plus पाँच है, ठीक है, ऊपर a लिख दो, समझ गए हो। फिर जितने ब्रैकेट हैं उतने पद आपको बनाना है। तीन ब्रैकेट होते तो प्लस करके ही आपको लिखना है। पहला ब्रैकेट हो गया, दूसरा ब्रैकेट देख लो क्या है, थ्री एक्स माइनस का दो है, इसके लिए आपको लिख लेना है ऊपर b, ठीक है। अब a और b के मान निकालेंगे, कैसे निकलेंगे देखो, a का मान निकालना, a के बटे क्या है, x plus पाँच है, तो x plus पाँच को यहाँ पर आपको छुपाना है, ये तभी छुपेगा जब जीरो बनेगा। तो बताओ पहले ब्रैकेट में x के स्थान पे ऐसा कितना रख दें कि ये जीरो बन जाए, तो आप कहोगे सर माइनस पाँच रख दो, माइनस पाँच रख दो ये जीरो बन जाएगा। तो ठीक है, हमने कहा जीरो बन जाएगा, छुपा लो। अब जहाँ जहाँ x है रख दो पाँच, तो ऊपर तो है नहीं, नीचे देखो यहाँ पे रखो माइनस पाँच, तो माइनस का पंद्रह माइनस का कितना मिलेगा दो, तो कितना मिला माइनस वन अपॉन सेवेंटीन, ठीक है। तो माइनस एक बटा सत्रह ए का मान मिल गया। अब आप कहोगे सर ये एक्स का मान अपने पास से रखते हैं, माइनस पाँच अपने पास से रखा, अपने पास से नहीं रखते हैं, यहीं से निकालते हैं। जैसे x plus पाँच बराबर जीरो कर लो तो x बराबर माइनस पाँच। तो हम डायरेक्ट आपसे पूछते हैं, हम डायरेक्ट इसलिए पूछते हैं आपको पता है कितना रखेंगे, वैसे अगर नहीं पता तो यहीं से निकाल लो x का मान। तो आपने कहा x plus पाँच बराबर जीरो, x बराबर माइनस पाँच, तो डायरेक्ट बता दिया करो, क्या दिक्कत है, निकलता यहीं से मान है, लेकिन आप डायरेक्ट बता दिया करो, ठीक है। अब इसको रफ करते हैं, अब b का मान हम निकालेंगे, a का मान तो पता चल गया, अब b का मान निकालेंगे तो b के बटे देख लो कितना है, थ्री एक्स माइनस का टू है, थ्री एक्स माइनस टू है। अब यहाँ पर थ्री एक्स माइनस टू आपको छुपाना है, अब छुपेगा तभी जब ये जीरो बनेगा ब्रैकेट। तो बताओ x के स्थान पे ऐसा कितना मान रख दें, ऐसा कितना मान रख दें कि जीरो बन जाए। वही ट्रिक देखो, आपको नहीं पता है तो बराबर जीरो कर लो, तो आपको पता चल जाएगा x का मान कितना रख दें, बराबर जीरो कर लो, या फिर डायरेक्ट बता दो x का मान दो बटे तीन रख दो। मेरे प्यारे बच्चों कितना रख दो यहाँ पे, x का मान दो बटे तीन रख दो, तीन से तीन कटेगा, प्लस दो माइनस दो जीरो हो गया, जीरो हो गया, अब छुपा लो। अब जहाँ जहाँ x है मेरे प्यारे बच्चों, जहाँ जहाँ x है कितना रख दो, दो बटे तीन, तो यहाँ पे रखोगे नहीं क्योंकि ये छुप गया। अब बना पान x plus पाँच है तो दो बटे तीन और प्लस का पाँच, ठीक है ना, एक बटा तीन पचे पंद्रह, पंद्रह दुई सत्रह बटे तीन, तीन ऊपर जाएगा तो तीन बटे सत्रह आ गया, कितना आ गया, इतना आ गया। समझ में आ रहा होगा आपके जो हम आपको बता रहे हैं, ये नहीं समझ पाए? अरे भाई ए का मान और बी का मान <laughs> चलो बताते हैं। बी का मान फिर रिपीट, एक्स का मान हमने यहाँ पे कितना रख दिया, दो बटे तीन, ठीक है। अब जहाँ जहाँ एक्स है दो बटे तीन रखो, दो बटे तीन रखा, ठीक है, तीन पचे पंद्रह, दो सत्रह बटे तीन, तीन ऊपर गया सत्रह नीचे आया, हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सी को भाई ए और बी के मान शॉर्ट में सिखा रहे हैं, नहीं तो बहुत से टीचर इसी को लॉन्ग में बताते हैं, ठीक है। अब ए और बी का मान पता चल गया, जब पता चल जाए तो ए और बी को हटा दो, तो ठीक है हटा देते हैं, माइनस एक बटा सत्रह और एक्स प्लस का पाँच, ठीक है ना, और वहाँ पर बी हटा दो, तीन बटे सत्रह और थ्री एक्स माइनस का टू। अब कितने पद हैं, दो पद हैं, दोनों का अलग अलग करो समाकलन, एक बटा सत्रह आगे कर लो, वन अपान एक्स प्लस पाँच, इसका समाकलन अलग करेंगे और उसका अलग करेंगे, तीन बटे सत्रह one upon three x minus का टू डी एक्स, ठीक है। एक घात के लिए यहाँ पर भी यहाँ पर भी लॉग भी फार्मूला लगेगा, चलो इतना नोट कर लो। अब इस तरफ आगे बढ़ाएंगे, रेपिड फायर ले लेते हैं इसको, रफ करने में टाइम चला जाता, नहीं तो गर्दा तो उड़ जाएगा बहुत जल्दी। आगे बढ़ते हैं भाई, देख लो इसके आगे क्या करना है। आई बराबर माइनस एक बटा सत्रह, ठीक है, होल घात एक के लिए लॉग में फार्मूला होता है, लगा लो लॉग मोड एक्स प्लस का पाँच। अब देखो यहाँ पे चर चेंज है, कहाँ से पता किया, डी के पास में एक्स है और यहाँ पे क्या है एक्स प्लस पाँच, तो एक्स और एक्स प्लस पाँच आपको देखना है। तो एक्स और एक्स प्लस पाँच जो हमने देखा तो उसमें हमें समझ में आ गया कि चर चेंज है, तो चर चेंज है तो आपको अवकलन करना है, अपान में अवकलन करना है, समाकलन में अपान में अवकलन होता है, ठीक है। और किसके सापेक्ष अवकलन करोगे, अगर एक्स के सापेक्ष समाकलन हुआ है तो एक्स के सापेक्ष ही आपको अवकलन करना है, ठीक है। अब दूसरा वाला सेम टू सेम ऐसे ही करो, तो लॉग कितना है वहाँ पे थ्री एक्स माइनस का टू, अपान में अवकलन कर दो थ्री एक्स माइनस का टू और जोड़ दो सी को, क्योंकि समाकलन हो जाता है तो सी को प्लस कर लिया जाता है। तो आई बराबर माइनस एक बटा सत्रह लॉग में मोड में लिख लो एक्स प्लस पाँच अपान में यहाँ पे वन और पाँच का जीरो हो जाएगा, तीन बटे सत्रह लॉग मोड तीन एक्स माइनस का दो अपान में तीन गुणा एक माइनस जीरो और सी को जोड़ दो, ठीक है। इतना नोट करो।
इसको रफ कर देते हैं। रफ करने में टाइम तो लगता ही लगता है, लेकिन कोई बात नहीं है, रफ करेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे, जब रफ नहीं करेंगे तो आगे कहाँ से बढ़ जाएंगे। चलो भाई देख लो यहाँ पे, तो आई बराबर माइनस एक बटा सत्रह लॉग एक्स प्लस का पाँच, ठीक है ना, तीन से तीन काट दो, एक बटा सत्रह, लिख लो जल्दी लिख लो इतना, फिर log mod three x minus का टू प्लस का सी, ठीक है। अगर आंसर शीट यहाँ पे छोड़ दें तो नंबर पूरे मिलेंगे, नंबर एक भी नहीं मिलेगा, सारे के सारे कट जाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर लॉग में फार्मूला बन रहा है तो बना लो फार्मूला, नहीं बनता तो यहाँ पे छोड़ देते हैं, लेकिन यहाँ पे लॉग का फार्मूला बन रहा है। कैसे? इस लॉग का गुणांक एक बटा सत्रह है, इस लॉग का गुणांक एक बटा सत्रह है, तो गुणांक अगर सेम है तो लॉग का फार्मूला बन रहा है तो बना लो। तीन होते हैं जिनमें से एक यहाँ पे बन जाएगा, तो ठीक है अभी नहीं छोड़ेंगे। एक बटा सत्रह कॉमन ले लो, तो माइनस का लॉग एक्स प्लस का पाँच, यहाँ पे कितना मिलेगा लॉग थ्री एक्स माइनस का टू और प्लस का सी, ठीक है। तो आई बराबर एक बटा सत्रह लॉग माइनस वाला नीचे आएगा, प्लस वाला ऊपर, ये पद है ये ऊपर जाएगा और ये वाला नीचे आएगा और प्लस का सी। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको मापांक अलग अलग दिख रहा है, इसको चेंज कर लो होल मापांक में, वन अपान सत्रह लॉग थ्री एक्स माइनस का टू अपान में एक्स प्लस का पाँच और प्लस का सी। ये होल मापांक कैसे आया हम आपको रूल बताते हैं। जैसे दो सम्मिश्र संख्याएं हैं जेड वन और जेड टू, अलग अलग मापांक है, तो Z one upon Z two का होल मापांक होता है। ये आपने पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, ये रूल पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो आंसर शीट देख लो, मैच हो गई फोर जी ट्रिक से। अब इसको हम रफ कर देते हैं। अब अगला प्रश्न देख लो, पहले इसको हम रैपिड फायर ले लेते हैं, थोड़ा तेज पढ़ो, ठीक है, जल्दी जल्दी पढ़ाते हैं। इसको हम रफ कर देते हैं, फिर उसके बाद अगला प्रश्न लगवाते हैं। इसको भी हटा देते हैं। अब देख लो यहाँ पे, ये तो हो ही गया है। इसको देखो, यहाँ पर बताया है अवकल समीकरण इतने को हल कीजिए। बताइए ये प्रश्न किस पाठ से लिया गया है? पाठ नौ से लिया गया है अवकल समीकरण से। तो तीन विधि होती हैं जिनमें से एक विधि यूज होगी। एक कोटि एक घात के अवकल समीकरण हल करने के लिए तीन विधि होती हैं जिनमें से एक विधि यूज होगी और ये हल हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख लो पहले, अवकल समीकरण लिख लो, अवकल समीकरण। तो यहाँ पे बताया गया है एक्स डी वाई माइनस का वाई डी एक्स बराबर में रूट में x square plus y square और यहाँ पे डी एक्स। पहले क्या करो, यहाँ पर डी एक्स और डी वाई देख लो, डी एक्स के दो पद हैं, डी वाई का एक पद है। तो पहले हमें क्या करना है, डी एक्स का एक पद बनाना है और डी वाई का, उसके बाद विधि हम चेक करवाएंगे कौन सी विधि यहाँ पे यूज होगी। तो एक्स डी वाई बराबर इसको उस तरफ लेके जाओ तो एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर, ठीक है। चलो इसको उस तरफ लेके जाओ, प्लस का वाई डी एक्स, तो एक्स डी वाई यहाँ पे कॉमन ले लो, तो कॉमन लेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर, ठीक है, कॉमन क्या मिला, डी एक्स मिला। चलो भाई अब विधि, पहली विधि क्या होती है, चरों को पृथक करने की विधि, ठीक है। दूसरी है समघातीय अवकल समीकरण। तीसरी विधि क्या है, रैखिक अवकल समीकरण, रैखिक अवकल समीकरण। पहली विधि चेक करते हैं यूज होगी या नहीं। तो मेरे प्यारे बच्चों पहली विधि का यूज कैसे होता है कि एक्स वाला पद जो होता है डी एक्स के पास होना चाहिए और वाई वाला पद डी वाई के पास होना चाहिए, तो चरों को पृथक करने की विधि यूज हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो डी वाई है तो इसके पास में पद होना चाहिए वाई का, तो यहाँ पे एक्स है। यहाँ पर देख लो डी एक्स है, यहाँ पर जो भी होना चाहिए इंटू में एक्स, चर एक्स में होना चाहिए, तो यहाँ पे एक्स और वाई मिक्स है, तो इसीलिए ये विधि यूज नहीं होगी। समझ गए हो, ठीक है। समघातीय का मतलब क्या होता है, हर एक, हर एक पद में समान घातें, हर एक पद में समान घातें होनी चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों कैसे चेक करना है समघातीय अवकल समीकरण, हर एक पद में समान घातें होनी चाहिए। तो यहाँ पर एक घात मिल गई। अगर हम बात करें जैसे रूट में जैसे घात दो है, घात क्या है दो है, तो बाहर क्या निकलेगा, एक निकलेगा या नहीं भाई, चाहे यहाँ से देख लो चाहे यहाँ से, तो रूट से बाहर निकलेगा एक घात, तो एक यहाँ से मिल गई, एक यहाँ से मिल गई, तो यहाँ पर भी वन घात मिली, रूट से बाहर निकालेंगे घात दो को वन निकलेगा और यहाँ पर भी वन है, तो यही यूज हो जाएगी, ठीक है। समघातीय अवकल समीकरण यूज यहाँ पे करेंगे, तो अगर ये यूज करेंगे तो इसे चेक नहीं करेंगे, क्योंकि जो विधि यूज हो जाएगी तो आगे की विधि हम चेक नहीं करेंगे, टाइम नहीं खराब करेंगे, ठीक है। तो पता चल गया समघातीय अवकल समीकरण यहाँ पे यूज होगा। इसको हम रफ कर देते हैं।
ये लो रफ हो गया भाई, रफ नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे, रफ तो करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करो, d y upon d x निकाल लो। तो डी एक्स जो है डी वाई के अपॉन लिख लिया, और यहाँ पे देखो पहले ये वाला पद लिख लो और फिर ये बाद में लिख लो अपान में ये एक्स, ठीक है। अब इसे समीकरण एक डाल लो। अब यहाँ पे लिख लो हल करने के लिए, हल करने के लिए बताओ मेरे प्यारे बच्चों, हल करने के लिए कितने रूल हैं आपके पास। पहला है y अपॉन एक्स बराबर बी, दूसरा है एक्स अपॉन वाई बराबर बी, तीसरा है वाई बराबर बी एक्स, यही है। अब आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे रूल यूज होगा हल करने के लिए। देखो इनकी तो पहचान है पहला और दूसरा, अंश और हर में देखते हैं। जैसे पहला बात करेंगे हम यहाँ पे y अपॉन एक्स, तो अंश में अलग देखना है, हर में अलग देखना है। y अपॉन एक्स है, अंश में अलग देखो, नहीं दिख रहा है, हर में भी नहीं दिख रहा है, तो ये यूज नहीं होगा। अब दूसरा देख लो रूल एक्स अपान वाई, तो अंश में अलग देखो और हर में अलग देखो, तो एक्स अपान वाई अंश में नहीं दिखा ना ही हर में दिखा, तो ये भी यूज नहीं होगा। जब ये दोनों रूल यूज नहीं होते हैं तो ये यूज होता है, ठीक है। जैसे आप कहोगे कि सर वाई बराबर बी एक्स, तो यहाँ से भी पता चलेगा, एक ही बात है, इसको इसको हमें पता है एक ही बात है, लेकिन फिर ट्रिक काम नहीं करेगी। मतलब फोर जी ट्रिक से हमने ये चीज़ें बनाई हैं, सब बनाई है या नहीं, जैसा बता दें वैसा काम करो ना। हमें पता है ये और ये सेम है, लेकिन आपको जैसा बता रहे हैं वैसा ही आपको सीखना है। जब ये दोनों ना मिले तब इसे यूज करते हैं, इतना ध्यान रखना है। तो हल करने के लिए y बराबर बी एक्स, अब इसके बाद में अवकलन करो भाई, x के सापेक्ष ही अवकलन होगा, क्योंकि यहाँ पर देखो dy upon D x का मान निकालना है, तो नीचे d के पास में चर x है, तो x के सापेक्ष ही आपको अवकलन करना है। कर लो फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट को ऐसे ही रखेंगे, सेकंड का अवकलन प्लस सेकंड को ऐसे ही रखेंगे, फर्स्ट का अवकलन। समझ गए हो? देखो भाई फर्स्ट को ऐसे ही रखा, सेकंड का अवकलन x का वन होता है, फिर सेकंड को ऐसे ही रखा, फर्स्ट का अवकलन। यहाँ पे b और y ये चर स्वतंत्र हैं, स्वतंत्र हैं या परतंत्र हैं? भाई x जो है ये स्वतंत्र है, ठीक है, y और b जो चर है वो परतंत्र है। परतंत्र का मतलब है कि y परतंत्र अगर है, इसका अवकलन करेंगे d अपन डी एक्स, इसको छोड़ के नहीं जाएगा, ना ही इसको छोड़ के जाएगा। जो स्वतंत्र चर होता है स्वतंत्र, उसका अवकलन होने के बाद वो d अपन डी एक्स चला जाता है, ठीक है। ये पहचान होती है स्वतंत्र और परतंत्र चर की। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, इतना ध्यान रखना स्वतंत्र और परतंत्र चर। चलो भाई इतना नोट कर लो, अब यहीं पे लगवाते हैं क्योंकि ज़्यादा फिर हो जाएगा, रफ करना पड़ेगा। अब आपको क्या करना है, ये मान ये मान थोड़ा सा सही से लिख देते हैं, नहीं आप कहोगे कि सर समझ में नहीं आ रहा। ये मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखो, कहाँ समीकरण एक है, ये है d y upon d x का मान b plus x d b upon d x, ठीक है, बराबर में देख लो बाई है, कितना रखोगे बी एक्स, रूट में देख लो x square at at is लिख लो, बाई के स्थान पे क्या रखो बी एक्स, ठीक है, अपान में एक्स है। इतना काम हो गया। अब इसको हम रफ कर देते हैं, नोट करते रहा करो, ठीक है। चलो भाई रफ करेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। अब देखो यहाँ पे करना क्या है, आपको पता है जब y बराबर बी एक्स रखते हैं तो एक्स चर हंड्रेड परसेंट कैंसिल होता है, बराबर के उस तरफ एक्स चर हंड्रेड परसेंट कैंसिल होगा, जो भी बचेगा बी चर बचेगा। तो b plus x d b upon d x बराबर, ऐसे ही लिखो, अभी यहाँ पे स्क्वायर अलग अलग दे देंगे, बी स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, ठीक है, अपान में एक्स। समझ में आ गया इतना, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। B plus x d b upon d x बराबर तो बी एक्स, तो यहाँ पर हम एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, वन प्लस का बी स्क्वायर, अपान में कितना बचेगा, एक्स चल रहा है, ठीक है, b plus x d b upon d x, तो b x plus x square बाहर निकालो रूट में, रूट से बाहर निकालोगे क्या निकलेगा, एक्स निकलेगा, ठीक है। अब एक्स कॉमन लेके चर कैंसिल कर दो, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक्स कॉमन ले लिया ना, ठीक है, अपान में एक्स कैंसिल कर लो। इतना नोट करो, अब आगे बढ़ते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, नोट करते रहा करो, ठीक है। चलो भाई, अब आपको क्या करना है, चर कैंसिल होने के बाद आपको एक लाइन लिखना है, फिर बताएंगे आगे करना क्या है। बराबर में देख लो क्या बचा, b plus root में वन प्लस का बी स्क्वायर, ठीक है। जब चर कैंसिल हो जाता है एक्स, तब आपको पता है इस बी को पक्षांतर किया जाता है, पक्षांतर कर लो फिर भी कटेगा ये बी से बी, या ऐसे ही काट दो, ठीक है। अब जो बचा उसे लिखो, x d b upon d x बराबर रूट में वन प्लस का बी स्क्वायर, ठीक है। पक्षांतर होने के बाद में करना क्या है, फिर उसके बाद व्युत्क्रम किया जाता है, क्योंकि समघातीय अवकल समीकरण में चरों को पृथक करने की विधि यूज होती है। इतनी जानकारी आपको होना चाहिए। इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं।
मेरे प्यारे बच्चों व्युत्क्रम कर लो, तो व्युत्क्रम से तो dx ऊपर जाएगा, x dv नीचे आएगा और इसका व्युत्क्रम one upon one plus b square. अब आपको चरों को पृथक करने की विधि यूज करना है। व्युत्क्रम करने के बाद ही चरों को पृथक करने की विधि यूज होती है। तो यहाँ पे लिख लो, चरों को पृथक करने की विधि, ठीक है। तो आपको पता है x जो है dx के पास में है, b वाला चर db का क्रॉस इंटू कर दो, मिल जाएगा db को। और चरों को पृथक करने की विधि जब यूज करते हैं तो 100% इसका क्रॉस ही इंटू होता है, इतनी जानकारी आपको होना चाहिए। dx upon x बराबर वन अपॉन वन प्लस का बी स्क्वायर और यहाँ पे db। अब जब चर सेपरेट हो जाते हैं फिर उसके बाद क्या होता है, दोनों पक्षों का समाकलन, ठीक है। यहाँ पर दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, दोनों पक्षों का समाकलन कर दो भाई, तो यहाँ पर आएगा dx upon x बराबर में वन अपॉन वन प्लस का बी स्क्वायर और यहाँ पे dv। चलो यहाँ पे हल करते हैं, बराबर के उस तरफ देखो इतना हो जाएगा क्योंकि ये तो फार्मूला है। यहाँ पे देखो इसका फार्मूला बताओ, a square plus b square root में होता है तो इसका फार्मूला होता है लॉग बी प्लस रूट में वन प्लस का बी स्क्वायर और सी जोड़ दो। फार्मूला याद होगा, नहीं याद है तो यहाँ पे बता देते हैं। समाकलन d x upon a square plus का एक्स स्क्वायर अगर रूट में है तो फार्मूला आपको याद होगा लॉग एक्स प्लस का रूट में ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस सी। ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए, याद कर लेना, ठीक है। यही फार्मूला हमने यहाँ पे यूज किया है। देखो यहाँ पर ए मिला है वन, तो देखो यहाँ पे रूट में क्या होता है, a square plus x square, तो वन का स्क्वायर वन तो आएगा ना। अब इसके बाद y बराबर बी एक्स से बी का मान निकाल लो, तो b बराबर y अपॉन एक्स रख दो, लॉग एक्स बराबर ये लो y अपॉन एक्स रख दो, वन प्लस का y square upon x square, क्यों बी स्क्वायर है ना यहाँ पे, जब y अपॉन एक्स रखोगे तो y square upon x square root में, और प्लस का सी। मेरे प्यारे बच्चों, यहीं पर आपको आंसर शीट छोड़ देना है। आंसर शीट मैच नहीं की जाती है एक कोटि एक घात के अवकल समीकरण को हल करने के लिए। जब भी हल करो तो आंसर शीट जो आ जाए छोड़ दो, पूरे ही नंबर मिलेंगे, एक नंबर नहीं कटेगा। तो ये प्रश्न जो है कंप्लीट हो गया सात, अब आठ कंप्लीट करवाएंगे, इतना नोट कर लो जल्दी। अब आपको प्रश्न आठवें का का देख लेना है। मेरे प्यारे बच्चों, ये प्रश्न पाठ बारह से लिया गया है, रैखिक प्रोग्रामन से। आपको दिख रहा होगा हिंदी वाला प्रश्न। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर डेटा लिखना है। कैसे लिखोगे हम आपको बताते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, हिंदी वाला जब प्रश्न मिल जाए तब आपको लास्ट सेंटेंस उठा लेना है। लास्ट सेंटेंस में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा अधिकतम या फिर न्यूनतम। तो देख लो प्रश्न का लास्ट सेंटेंस। तो मेरे प्यारे बच्चों हम आपको बताते हैं, यहां से देख लो, ये है प्रश्न का लास्ट सेंटेंस। देख लो कहीं ना कहीं लिखा हुआ मिलेगा न्यूनतम या फिर अधिकतम। तो यहां पर आपको दिख रहा है अधिकतम, तो सबसे पहले आपको अधिकतम जेड लिख लेना है। तो यहाँ पे लिख देते हैं अधिकतम जेड बराबर, ठीक है, आपको इकाई लिखना है इसकी। अधिकतम के आसपास क्या लिखा हुआ दिख रहा है, लाभ। हमने आपको बताया था जब प्रश्नावली 12.2 कंप्लीट करवाई थी और विविध प्रश्नावली भी कंप्लीट करवाई थी, तो हमने आपको बताया था कि छह शब्द, इन छह शब्द में एक ना एक शब्द आपको मिल जाएगा, न्यूनतम फिर या अधिकतम के आसपास। तो यहाँ पे अधिकतम के आसपास क्या मिला है, लाभ। तो लाभ की इकाई क्या होती है, रुपए। तो यहाँ पे रुपए आपको लिख लेना है, ठीक है। अब इसी सेंटेंस में, जिस सेंटेंस से आपने ये अधिकतम जेड लिखा है, इसी सेंटेंस में आपको दो नाम मिल जाएंगे, वो भी फिक्स। तो देख लो यहाँ पर दिख रहा है कहीं ना कहीं, तो यहाँ पर तो दो नाम हमको नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में देख लो यहाँ पर दो नाम आपको मिल गए हैं, एक ए मिला है और एक बी मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए और यहाँ पर बी। और इसकी इकाई कैसे लिखोगे, देखो हम आपको बताते हैं। जैसे हमने यक्स नग लिख दिया और यहाँ पर वाई नग। ये नग हमने लिखा है, कहाँ से लिखा है, पूरे प्रश्न में आपको देख लेना, ऊपर से लेके नीचे तक। प्रत्येक नग लिखा मिलेगा या फिर प्रति नग, देख लो।
प्रत्येक नग लिखा मिलेगा या फिर प्रति नग, कहीं ना कहीं देख लो मिलेगा आपको। यहाँ पे देखो प्रत्येक नग लिखा हुआ दिख रहा है, यहाँ पर देख लो प्रत्येक नग। तो ऐसे करके इकाई लिखी जाती है जो दो नाम फिक्स मिलते हैं। ठीक है, इतनी जानकारी आपको हो गई। अब आपको इसके आगे बताएंगे करना क्या है। अब आपको अधिकतम जेड पूरा करना है, कैसे करोगे हम आपको बताते हैं। आपको इतनी जानकारी है, जिस सेंटेंस का यूज हो जाता है उसको दोबारा यूज नहीं करते हैं। तो इसको हटा दो, ये सेंटेंस यूज हो चुका है, ठीक है, हटा दो भाई। इस सेंटेंस का भी यूज हो गया, हटा दो। समझ में आ गया? ठीक है। बात है कि अधिकतम जेड आपको पूरा करना है। आपको प्रश्न में जो बचे हुए सेंटेंस हैं उनमें से एक सेंटेंस आपको मिलेगा जिसमें रुपए लिखे हुए मिल जाएंगे। तो रुपए लिखे हुए मिल जाएंगे तो देख लो मेरे प्यारे बच्चों, ये जो सेंटेंस आपको दिख रहा है ये, इसमें आपको रुपए लिखे हुए दिख रहे हैं, पचास रुपए, ठीक है, चालीस रुपए। और यहाँ पर जो सेंटेंस है पंद्रह सौ रुपये, यहाँ पर भी आपको रुपए दिख रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पर भी रुपए दिख रहे हैं। मतलब अब जो सेंटेंस बचे हैं उनमें रुपए ही लिखे हुए दिख रहे हैं। लेकिन अब आपको कौन सा सेंटेंस उठाना है, ये वाला, ये वाला कि ये वाला, हम आपको बताते हैं। आपको वही सेंटेंस उठाना है जिसमें लाभ लिखा हो। आपको वही रुपए वाला सेंटेंस उठाना है जिसमें लाभ लिखा हो। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लाभ, ठीक है। तो इसी सेंटेंस का हम यूज करके अधिकतम जेड पूरा करेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर क्या लिखा है, ए के प्रत्येक नग पर चार रुपए। तो कैसे लिखोगे हम आपको बताते हैं। जैसे यहाँ पर आपने यक्स नग लिखा, इसमें गुणा करना है कितने का, रुपए चार, और यहाँ पे प्रत्येक नग है तो इसका मतलब प्रति नग, ठीक है, नग से नग कैंसिल कर दो, क्या मिला, चार यक्स रुपए, इतना मिला। तो रुपए यहाँ पे मैच हो गया, लिख चुके हैं, तो आपको इतना लिखना है चार यक्स प्लस, ठीक है। अब इसके लिए काम करना बी के लिए, इसको हम रफ कर देते हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों आपको क्या करना है हम आपको बताते हैं। दूसरा पद पूरा करना है। हाँ, यहाँ पे क्या लिखा, वाई नग, ठीक है। अब बी के लिए देख लो क्या बताया गया है, बी के प्रत्येक नग पर तीन रुपए, ठीक है, तीन रुपए और प्रति नग, नग से नग कैंसिल कर लो तो कितना मिलेगा, तीन वाई रुपए। तो रुपए तो यहाँ वहां पर लिख चुके हैं, थ्री वाई आपको लिखना है। ऐसे करके आपको अधिकतम जेड पूरा करना है, ठीक है। अब इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, ये जो दो नाम आपको मिले हैं ना फिक्स, ठीक है, इसके अलावा देख लो, इसके अलावा और भी नाम दिए जाते हैं। अगर मिल जाएं तब आपको यहाँ पे लिखना है इन दो नाम के अलावा। अगर नहीं मिले हैं तो कोई बात नहीं है, इन दो नाम से ही अस्मिका बोलते हैं, अवरोध भी बोलते हैं, व्यवरोध भी बोलते हैं, प्रतिबंध भी बोलते हैं, पूरा करना है। तो जिस सेंटेंस का यूज हो जाता है उसको हटा देते हैं। तो इस सेंटेंस का यूज हो गया, इसको हटा दो। अब यही सेंटेंस बचा है। यहाँ पे बोला है ए के प्रत्येक नग पर मूल्य पचास रुपये, ठीक है, और बाद में लिखा बी के प्रत्येक नग का मूल्य चालीस रुपये। तो कहने का मेरा मतलब है इन दो नाम के अलावा यहाँ पे नाम नहीं दिए गए हैं, ठीक है। अगर दिए होते तो यहाँ पे लिखते, नहीं दिए गए हैं तो कोई बात नहीं है। अब आपको यही लिखना है, ए के नीचे पचास आपको लिखना है, ठीक है ना, और बी के नीचे बी के प्रत्येक नग का मूल्य चालीस लिख देना है। अब मेरे प्यारे बच्चों इसे एक्स माना एक्स, इसमें गुणा कर दो, बाई माना बाई, और यहाँ पर प्लस ही यूज करना है, क्योंकि हमने आपको बताया था प्लस और प्लस और आगे अस्मिकाएं बन जाए, प्लस ही यूज करना है, कभी भी माइनस यूज नहीं होता है। अब उसने बोला है कि ये पचास रुपए और चालीस रुपए का अधिक से अधिक, क्या बताया उसने, अधिक से अधिक। अधिक से अधिक का मतलब होता है लेस देन इक्वल, मतलब इतना या फिर इतने से कम, इसका मतलब यही होता है। तो लेस देन इक्वल कितना बताया, पंद्रह सौ रुपए, तो पंद्रह सौ रुपए लिख दो। कहने मतलब है यहाँ पे रुपए, यहाँ पे रुपए, यहाँ पे रुपए, सेम इकाई होना चाहिए, इसकी, इसकी और इसकी सेम इकाई होना चाहिए, ठीक है, और सेम है तो ठीक है। अब सेंटेंस का यूज हो गया, हटा दो। तो मेरे प्यारे बच्चों वन बाय वन सेंटेंस का यूज हो चुका है, पूरे प्रश्न में अब कोई सेंटेंस नहीं बचा। अब आपको पता है दो अस्मिकाएं ये आपको लिखना है, ये हिंदी वाले प्रश्नों में दी नहीं जाती हैं, इनको आपको अपने पास से लिखना है, ठीक है। इसके बाद करते क्या है, बारह दशमलव दो प्रश्नावली पढ़ाई थी ना, ठीक है। तो इसके बाद क्या करते हैं, अस्मिकाओं को, अस्मिकाओं को समीकरण के रूप में लिखने पर, अस्मिकाओं को समीकरण के रूप में लिखने पर। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको करना क्या है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे देखो लेस देना है, हटा देना है, बराबर यूज करना है। तो देखो पचास एक्स प्लस का चालीस वाई बराबर पंद्रह सौ। अब पंद्रह सौ जो है हम नीचे ले आएंगे, क्यों? क्योंकि अभी हम बता रहे हैं हमें अंतःखंड बनाना होता है, x upon A plus Y upon B बराबर वन, तो बराबर वन चाहिए, तो वन चाहिए है तो आपको क्या करना, पंद्रह सौ को नीचे ले आना है। समझ में आ गया? ठीक है। अब इतना नोट करो, उस तरफ हम रफ करेंगे और आगे बढ़ाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों रफ हो गया, अब आपको यहाँ से लिखना है, देख लो। तो पचास एक्स बटे पंद्रह सौ प्लस चालीस वाई बटे पंद्रह सौ बराबर एक। कट्टा पिट्टी कर लो, जीरो से जीरो कट गया, पाँच तीो पंद्रह तीस मिला, यहाँ पे काट लो, जीरो से जीरो कट गया, चार से काट लो, चार तीो बारह, कै बचे तीन बचे तीस हुए, चार सत्ते अट्ठाईस, कै बचे दो बचे ना, ठीक है, चार पंचे बीस, तो एक्स के बटे तीस प्लस का वाई के बटे सैंतीस दशमलव पाँच बराबर एक, ये अंतःखंड बन गया। इसे नंबर एक डाल दो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर x greater than equal zero है, ग्रेटर हटा के x बराबर जीरो लिखना है, ठीक है। Y greater than equal zero है, ग्रेटर हटा के y बराबर जीरो लिखना है, नंबर तीन। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, पुट z बराबर जीरो, मतलब आंसर शीट निकालने के लिए आपको डब्बा बनाना है, तो z बराबर जीरो आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पे देखो चार एक्स प्लस का तीन वाई, जेड का मान यहाँ से रख लो, चार एक्स प्लस का तीन वाई बराबर जीरो। अब यहाँ से बिंदु निकलेगा, इसको उस तरफ लेके जाओ तो एक्स के बटे वाई बराबर माइनस तीन बटे चार, तो एक्स कामा वाई बराबर कितना आएगा, माइनस का तीन कामा चार, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, डायग्राम बनाना है, रफ कर देते हैं, आप लोग उतना नोट कर लो। मेरे प्यारे बच्चों रफ हो गया, अब आपको स्केल निकाल लेना है, ठीक है। तो ये है मेरी स्केल, ऊर्ध्वाधर रेखा खींच लेना है और आपको क्षैतिज रेखा खींच लेना है। डायग्राम आपको समझ लेना है, क्योंकि जिस बच्चे ने डायग्राम समझ लिया उसी से ये क्वेश्चन लगेगा पेपर में, और हंड्रेड परसेंट एक प्रश्न जरूर आता है, आठ नंबर या फिर छः नंबर का। यहाँ पे लिख लो एक्स अक्ष और इसका अपोजिट यहाँ पे लिख लो एक्स डैश, यहाँ पे लिख लो वाई अक्ष और इसका अपोजिट यहाँ पे लिख लो वाई डैश। अब मेरे प्यारे बच्चों आपको अंतराल लेना है, अपने पास से नहीं लेते हैं, अंतःखंड से लेते हैं। तो एक ही अंतःखंड है, एक्स से नीचे तीस है, तो बताओ दस से ले लो, ठीक है, दस से ले लो, अंतराल, और बाई के नीचे सैंतीस दशमलव पाँच है, ठीक है, दस से ही अंतराल ले लो, तो अधिकतम तीस है, ठीक है, दस बीस तीस बराबर दूरी पर ही आपको लेना है बाई धनात्मक बाई एच पे, क्योंकि यहाँ पर भी धनात्मक ही है सैंतीस दशमलव पाँच। तो दस बीस तीस चालीस। <coughs> अब आपको खींच लेना है ये अंतःखंड, एक्स के नीचे तीस है तो यहाँ पे मिल जाएगा तीस कामा जीरो, बाई के नीचे देखो सैंतीस दशमलव पाँच है तो तीस और चालीस के बीच में मिल जाएगा, ठीक है, तीस और चालीस बीच में यहाँ पे पैंतीस मिलेगा, थोड़ा ऊपर बढ़ जाओ यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, जीरो कामा लिखना आपको सैंतीस दशमलव पाँच, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अंतःखंड खींच लेना है। चलो भाई, दो बिंदुओं से एक रेखा खींची जाती है, खींच लो, ये लो नंबर एक डाल दो इसे, ठीक है ना। अब ये देख लो यहाँ पे x बराबर जीरो, ये तो खींची खिंचाई मिल गई, बाई एच पे x बराबर जीरो मिलता है, इसे नंबर दो डाल दो, इसे कितना डाल दो, नंबर दो डाल दो, ठीक है। बाई बराबर जीरो, ये भी खींची खिंचाई मिल गई, धनात्मक एक्स अक्ष और ऋणात्मक एक्स अक्ष, मतलब क्षैतिज रेखा पर ही मिलेगी जे बाई बराबर जीरो। नंबर तीन यहाँ पे डाल दो, ठीक है। अब डब्बा बना लो, एक्स कामा वाई माइनस तीन कामा चार है। मेरे प्यारे बच्चों ये जो बिंदु है ना, ठीक है, इसके लिए आप अलग अंतराल ले सकते हो। जैसे अगर ये अंतराल आप यूज करोगे जो दस से आपने लिया है, तो आपको एक दो तीन करके ही गिनना है। बिंदु का अलग सिस्टम होता है, जब भी बिंदु आपको दिखाना हो, ठीक है, तो एक दो तीन करके ही गिनना, चाहे अंतराल ये आप यूज कर लो दस वाला। तो हम क्या करेंगे, उसके लिए हम अलग अंतराल ले लेते हैं, क्योंकि डब्बा चाहे छोटा बनाओ चाहे बड़ा बनाओ, आंसर शीट में अंतर नहीं पड़ता है। तो ठीक है, हम डिवाइड कर लेते हैं, इसके दो पार्ट कर लेते हैं। आंसर शीट इसी से निकलेगी, इतना ध्यान रखना है। जो आपने अंतःखंड से अंतराल लिया है ना, आंसर शीट उसी से निकलेगी। तो इसे डार्क कर देते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे माइनस तीन है और चार है, तो बाई देख लो चार, एक दो तीन चार, ये मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब एक्स का मान माइनस तीन है, पीछे ले लो, एक दो तीन, ठीक है। डब्बा बना लो, ये डब्बा जरूर आपको सीख लेना है।
ये डब्बा बन गया, ठीक है। तो लिख दो माइनस का तीन कामा चार। ये हमेशा जेड की रेखा मूल बिंदु से होकर जाती है, ठीक है, ये मूल बिंदु से होकर जाती है। थोड़ा इसको हम इस तरफ लिख देते हैं माइनस तीन कामा चार, और इसको आगे भी बढ़ा देते हैं थोड़ा, आपको समझ लेना है इसे, जेड बराबर जीरो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, तीर लगाना है। तो मेरे प्यारे बच्चों अंतःखंड है, ये अंतःखंड किससे बना था, पचास एक्स प्लस का चालीस वाई लेस देन इक्वल पंद्रह सौ। तो मेरे प्यारे बच्चों इस अस्मिका से ये अंतःखंड बना, तो इसमें देख लो लेस देन इक्वल है, तो लेस देन इक्वल पे अंदर तीर लगाते हैं। अंदर तीर का मतलब है मूल बिंदु की तरफ आपको तीर की डायरेक्शन रखना है। तो ये देखो तीर लगा लो ऐसे करके, ठीक है, अंदर तीर लगा रहे हैं, लेस देन इक्वल पे अंदर तीर लगाए जाते हैं, ग्रेटर देन इक्वल पे बाहर तीर लगाए जाते हैं। जो ट्रिक है वो अंतःखंड के लिए ही बनाई गई है। जैसे x बराबर जीरो है, x greater than equal zero, x greater than equal zero से x बराबर जीरो लिखा था, y बराबर zero, y greater than equal zero से लिखा था। तो इसके लिए ट्रिक नहीं है, इसके लिए ट्रिक नहीं है, ट्रिक केवल इसके लिए है जिसका अंतःखंड होता है, ठीक है। इसे आपको समझना है, x greater than equal zero, x का मान जीरो या जीरो से बड़ा लेना है, किस तरफ लेना है, धनात्मक x अक्ष की तरफ। तो नंबर तीन, नंबर दो है ये, तो नंबर दो के ऐसे तीर लगाओ, ठीक है। अब देखो y greater than equal zero, इसके लिए भी ट्रिक नहीं, आपको समझना है, y का मान जीरो या जीरो से बड़ा लेना है तो ऊपर ही आपको लेना है, ऊपर ही आपको लेना है ऐसे करके। अब बताओ कहाँ पे छायांकित होगा, जल्दी बताओ। छायांकित भी करना है, इसको हम रफ कर देते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, आपको देखना है। छायांकित होगा सारे के सारे जहाँ पे तीर मिल जाते हैं वहीं पे छायांकित होता है, ठीक है। तो यही छायांकित होगा, सारे के सारे तीर मिल गए। दूसरा तरीका भी आपको बताएंगे, आपके पास दो तीन पटरी होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों, आपके पास क्या होना चाहिए, दो तीन पटरी होना चाहिए। बताते हैं छायांकित कैसे होता है, दूसरा तरीका देख लो। जैसे आपको पटरी रख लेना है इस रेखा पर, इसने क्या बोला, मेरे पीछे छायांकित नहीं होगा आगे होगा। फिर यहाँ पे पटरी रख लो, नंबर दो रेखा जो है इसने क्या बोला, आगे होगा छायांकित पीछे नहीं होगा। इसने क्या बोल दिया, ऊपर होगा नीचे नहीं होगा। तो पटरी आराम से रखो तो यही छायांकित होगा, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको छायांकित समझ में आ गया होगा। अब छायांकित समझ में आ गया, अब आपको पता है छायांकित का नाम बताओ। अगर ये बाउंडेड है तो आपको लिख देना है यहाँ पे सुसंगत क्षेत्र परिबद्ध है। यहाँ पे क्या लिखना है, सुसंगत क्षेत्र परिबद्ध है। परिबद्ध का मतलब क्या होता है, बाउंडेड, बाउंडेड होता है मेरे प्यारे बच्चों। जैसे जब ये छायांकित जो है बाउंड्री के अंदर ना हो तो बोलते हैं अपरिबद्ध बोलते हैं, अनबाउंडेड। अब आपको क्या करना है, बिंदु देखना है, छायांकित के आसपास कितने बिंदु हैं, जितने बिंदु हों वहां से एक बिंदु आपको मिलेगा। जैसे यहाँ पर देखो एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है, तो मूल बिंदु तो लेते नहीं है, मूल बिंदु नहीं लेते हैं, मतलब इन दो बिंदु में एक बिंदु आपको मिलेगा, बोलेंगे अधिकतम बिंदु। ठीक है, इसे हम रफ कर देते हैं, फिर लिखते हैं। अब आपको यहाँ पे लिख लेना है अधिकतम बिंदु। अब बताते हैं, स्केल निकाल लो, जेड की जो रेखा है वहां पर ये स्केल रख लेना है, ठीक है, और आगे बढ़ाओ। जो सबसे बाद में बिंदु मिलेगा, जो सबसे बाद में बिंदु मिलेगा बोलेंगे अधिकतम बिंदु। ठीक है, देखो यहाँ पर ये पटरी आगे बढ़ा लो, जब आगे बढ़ाएंगे सबसे बाद में कौन सा मिला, ये वाला मिला। फिर आपको बताते हैं, आगे बढ़ाओ, तो आगे बढ़ा रहे हैं, यही सबसे बाद में मिले। ठीक है, इसके समांतर एक रेखा खींच लो, इसके समांतर एक रेखा खींच लो। ठीक है, समांतर रेखा से ये पता लग जाता है मेरे प्यारे बच्चों कि ये जो बिंदु है, जैसे तीस कामा जीरो, ये बिंदु जो है जेड की रेखा से कितनी दूरी पर है, मतलब अधिकतम दूरी पर है, कितनी अधिकतम दूरी पर है, इसलिए ये समांतर रेखा खींची जाती है। तो हमको मिल गया तीस कामा जीरो, तो यहाँ पे लिख लो तीस कामा जीरो। ठीक है, तो x का मान हमको मिला है तीस और y का मान मिला है जीरो। तो मेरे प्यारे बच्चों आपने a बराबर क्या लिखा था, x नग, तो तीस नग मिले हैं हमको। और b बराबर y लिखा था तो हमको जीरो नग मिले हैं। ठीक है, ये भी आंसर शीट पूछी जाती है। अब उसके बाद में आपको क्या करना है, अधिकतम z का मान निकालना है। अधिकतम z बराबर क्या था, चार एक्स प्लस का तीन वाई। अब आपको क्या करना है, मान रखना है। थोड़ा सा इसको हम रफ करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो चार एक्स प्लस का तीन वाई थोड़ा यहाँ से लिख देते हैं और इकाई लिखते रहना है रुपए। ठीक है, एक्स का मान तीस है और वाई का मान जीरो है, तो चार तीनों बारह, एक सौ बीस गुणा करेंगे जीरो मिलेगा। तो कितना मिला यहाँ पे, एक सौ बीस रुपये। ये कंप्लीट हो गया, नोट कर लो। अब आगे के प्रश्न हल करवाते हैं।
अब आपको प्रश्न आठवें का खा देख लेना है। यहाँ पर बताया गया है अंतराल इतने में फलन एफ एक्स बराबर इतने के लिए माध्यमान प्रमेय को सत्यापित कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, ये प्रश्न किस पाठ से लिया गया है? पाठ पांच सांतत्य तथा अवकलनीयता से। हमने आपको लास्ट प्रश्नावली में रोले की प्रमेय का कथन लिखवाया था और लैग्रांज की माध्यमान प्रमेय का कथन लिखवाया था। अगर आपको कथन याद होगा तभी ये प्रश्न आप लोग लगा सकते हो। तो इस प्रश्न में कौन सी प्रमेय बताई गई है? माध्यमान प्रमेय बताई गई है, सत्यापित कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग लिख लो आठवें का खा का हल आपको लिख लेना है सबसे पहले फलन। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं दिया गया फलन एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का थ्री, और अंतराल लिख लो, ये बंद अंतराल है माइनस दो कामा दो। ठीक है, आपको अगर कथन याद होगा माध्यमान प्रमेय का, तो हमने वहां पर छह फलन लिखवाए थे, अगर उनमें से ये फलन मिल जाता है तब आपको डायरेक्ट ही लिख देना है ये फलन सांतत्य है और अवकलनीयता है। ठीक है, दो ही शर्तें हैं। तो यहाँ पर देख लो, ये जो फलन है बहुपद फलन है, तो ये बहुपद फलन है, तो हमने जब छह फलन लिखवाए थे माध्यमान प्रमेय का जब कथन लिखवाया था ना, छह फलन लिखवाए थे, उनमें से ये मिल गया है, तब आपको डायरेक्ट बता देना है कि ये जो फलन है सांतत्य तथा अवकलनीयता है। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं दिया गया फलन एफ एक्स एक बहुपद फलन है, तब नंबर फर्स्ट यहाँ पे शर्त देख लो, एफ एक्स कामा माइनस दो कामा दो में सांतत्य है। ठीक है, और नंबर सेकंड देख लो यहाँ पे शर्त एफ एक्स कामा, यहाँ पे खुला अंतराल लेना है और पहली शर्त में बंद अंतराल लेना है। ठीक है, में अवकलनीय है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमने डायरेक्ट लिख दिया है, चेक नहीं करेंगे ये फलन सांतत्य है कि अवकलनीयता है, चेक नहीं करेंगे क्योंकि ये जो फलन है बहुपद फलन है, तब आपको डायरेक्ट ही लिख देना है एफ एक्स जो फलन है सांतत्य है इस अंतराल में और एफ एक्स इस अंतराल में अवकलनीयता है या अवकलनीय है। मेरे प्यारे बच्चों, जितने बहुपद फलन होते हैं वो सांतत्य होते हैं और अवकलनीयता होते हैं। ठीक है, अब इसके बाद में आपको क्या लिखना है बताते हैं।
माध्यमान, माध्यमान प्रमेय में दो ही शर्तें होती हैं, दोनों ही लिख चुके हैं। अब इसके बाद आपको लिख देना है उपरोक्त, उपरोक्त शर्तों में माध्यमान, माध्यमान प्रमेय सत्यापित होती है। ठीक है, जब माध्यमान प्रमेय अगर सत्यापित होती है तो सी का मान निकाला जाता है। तो उसके लिए एक फार्मूला होता है, एफ डैश सी बराबर होता है एफ बी माइनस का F A upon B minus A. अब ए और बी का मान कहाँ से मिलेगा, जो कम होता है छोटा मान ए और बड़ा मान बी होता है, इतना ध्यान रखना है। अगर फार्मूला भूल जाओ तो एक ट्रिक हम आपको बता देते हैं, जैसे नीचे कभी भी ऋणात्मक मान नहीं निकलेगा तो समझ जाना बड़ा जो मान होगा वो बी होगा और छोटा मान होगा वो ए होगा, क्योंकि अगर आपने गलती से ए माइनस बी लिख दिया तो माइनस आएगा नीचे, ठीक है ना। जैसे इस प्रश्न के अलावा प्रश्न जो लगाओगे उसके लिए हम बता रहे हैं, तो नीचे कभी भी ऋणात्मक मान नहीं आएगा, यही ट्रिक है, ठीक है। बाई चांस अगर पेपर में भूल जाते हो तो मेरी बात याद रख लेना, क्योंकि गुरुजी ने बताया था कि नीचे हमेशा धनात्मक ही आता है, ठीक है। तो बी माइनस ए होगा, ए माइनस बी नहीं होगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से देख लेना है, एफ डैश सी यहाँ से निकालो, एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे, दो काम करेंगे एक साथ, एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे और एक्स के स्थान पे सी रख देंगे, तो टू एक्स हुआ अवकलन, तो टू सी, और यहाँ पर कितना हुआ चार, एक्स का वन हुआ और तीन का जीरो, तो मतलब एक साथ दो काम कर लिए, अवकलन भी कर लिया और एक्स के स्थान पे सी भी हमने रख लिया। अब बराबर में एफ बी मतलब एफ टू, बी का मान टू है, ठीक है, माइनस ए का मान माइनस का दो है, बी का मान टू है, माइनस ए का मान माइनस का दो है, ठीक है। अब थोड़ा और आगे हल करेंगे, टू सी प्लस का फोर बराबर एफ टू का मान यहाँ से निकालो, केवल चर चेंज करना है, अचर चेंज नहीं होता है, तो दो का स्क्वायर फिर प्लस का चार फिर इंटू में दो फिर माइनस का तीन, ठीक है, ये हमने मान रख लिया। अब इसी को देख के इसका मान निकालो, जहाँ पे दो है माइनस का दो कर लेना है, ठीक है, प्लस का चार और माइनस का दो और माइनस का तीन, बटे में कितना आएगा ये दो और माइनस माइनस प्लस का दो हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इतना नोट करो जल्दी, इसको हम रफ कर देते हैं, थोड़ा रेविड फाइल ले लेते हैं इसको, चलो भाई रफ कर देते हैं, रफ नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे, रफ तो करना ही करना पड़ेगा।
ठीक है, रफ हो गया। अब आगे देख लो इसके, तो बराबर के मेरी तरफ टू सी प्लस का फोर बराबर देख लो, यहाँ पे दो का स्क्वायर चार आएगा, फिर दूसरे पद में चार दूनी आठ आ जाएगा, माइनस का तीन, फिर माइनस यहाँ पर देख लो माइनस दो का स्क्वायर चार, ठीक है, माइनस आएगा चार दूनी आठ, माइनस का तीन बटे में देखो कितना है चार, ठीक है। तो टू सी प्लस का फोर बराबर में ये प्लस कर लो, आठ चार बारह माइनस का तीन, माइनस वाले प्लस कर लो, आठ तीन ग्यारह, ठीक है, बटे में चार। तो टू सी प्लस का फोर बराबर बारह में से तीन माइनस करो कितना मिलेगा, नौ मिलेगा ना। अब यहाँ पे देखो कितना मिलेगा, ग्यारह में से चार जाएगा सात मिलेगा, ठीक है, वो भी माइनस का मिलेगा, माइनस माइनस प्लस बटे में चार। तो टू सी प्लस का फोर बराबर यहाँ पे थोड़ा सा देख लो कितना आएगा, सोलह बटे चार, चार चक्कू सोलह, तो कितना मिला टू सी प्लस का फोर इक्वल फोर, तो टू सी इक्वल फोर माइनस का फोर, फोर को उस तरफ लेके जाएंगे ना, ये जीरो आ गया। तो मेरे प्यारे बच्चों सी बराबर जीरो के बटे दो आपको लिख देना है। अब जीरो के बटे चाहे कुछ भी हो, हाथी बंदर घोड़ा कुछ भी हो, तो आंसर शीट जीरो ही आएगी। अब ये आंसर शीट खुला अंतराल लेना है, इस खुले अंतराल में जीरो मिलेगा, मिलेगा, ठीक है। जो भी सी का मान निकले वो अंतराल में ही लाई करना चाहिए, तो कर रहा है तो यही सी का मान है। नोट कर लो, इस तरफ हम रफ कर देते हैं, जल्दी नोट करो। अब अगले प्रश्न की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, जल्दी नोट करो इसको। चलो रफ कर देते हैं, अब थोड़ा रेबिट फाइल ले लेते हैं इसको। सी का मान जीरो निकला है, खुला अंतराल जो है उसमें ही बिलोंग कर रहा है, तो मेरा उत्तर सही है। अब देख लो यहाँ पर क्या बताया गया है, आठवें का खा तो हो ही गया, नवे का का देख लो। यहाँ पे बताया परवलय दिया गया वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स एवं रेखा एक्स बराबर तीन से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पहले आपको फोर जी ट्रिक से आंसर निकलवाएंगे, उसके बाद बेसिक से हल करवा देंगे। तो देख लो यहाँ पे फोर जी ट्रिक, तो हम पहले क्या बताएंगे, जनरल फॉर्म में आपको बता देंगे। जैसे अगर यहाँ पर जो परवलय है वही ले लेते हैं, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, ठीक है ना, और यहाँ पर एक्स बराबर सी, मतलब ये ट्रिक जो बनाई गई है वो यहाँ से देखना है। वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, जो रेखा होगी एक्स बराबर सी, यहाँ से देखना है, ठीक है। यहाँ पर जो भी चर है उसी चर से स्टार्टिंग होगी। तो अगर इतना है तो क्षेत्रफल डायरेक्ट आपको लिख देना है एट सी रूट ए सी बटा तीन।
ठीक है, ये आंसर शीट ऐसे निकालना है। ठीक है, अब हम परवलय चेंज कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे चर देखना है बराबर के उस तरफ वाई है, तो वाई से ही स्टार्टिंग होगी रेखा की। ठीक है, तो यही आपको इसमें भी यही आपको लगाना है। ठीक है, यही फोर जी ट्रिक है। अब देखो यहाँ पे वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स है, तो हम निकालते हैं आंसर शीट, तुलना करो, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स की तुलना करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो चेंज होता है वही लिखा जाता है, सेम टू सेम को नहीं लिखा जाता है। तो ए बराबर कितना मिला वन। अब रेखा देख लो, x बराबर तीन है, तो x बराबर ये मतलब c, c बराबर तीन हो जाएगा, क्योंकि x बराबर c से हम तुलना कर लेंगे। अब क्षेत्रफल निकाल लो, एट सी, सी का मान कितना है तीन, ए सी, ए का मान वन है और सी का मान तीन है। कहाँ पे रख रहे हैं, यहाँ पे रख रहे हैं, एट सी, सी का मान तीन, फिर रूट में ए सी बटे तीन। ठीक है, ये तीन से तीन कट गया, आठ रूट थ्री आ गया वर्ग इकाई। ठीक है, तो इसकी आंसर शीट यहाँ पे लिख देते हैं, आठ रूट थ्री वर्ग इकाई निकालना है। इसको कहीं ना कहीं नोट कर लेना, ये फोर जी ट्रिक बड़े काम की है, क्योंकि पेपर में आंसर शीट जब पता लग जाती है तो प्रश्न गलत नहीं होता है। गणित में अगर चाहिए सौ में से सौ, तो मेरे प्यारे बच्चों आपको सब सीखना है, क्योंकि एक भी नंबर नहीं कटेगा आपका, पूरे ही नंबर आपके पास आएंगे। जो भी आप पेपर दे के आओगे सौ में सौ ही आते हैं नंबर, अगर आप इतना कर लेते हो तो। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे डाल लेते हैं नमे का का, यहाँ पर सबसे पहले परवलय लिख लो। तो यहाँ पर दिया गया वक्र, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों जब हमने ये पाठ पढ़ाया, पाठ कौन सा है, पाठ आठ समाकलनों के अनुप्रयोग, तो हमने आपको बताया था कि प्रश्न दो ही प्रकार के होते हैं। तो अगर चर एक्स और वाई में एक समीकरण है, ठीक है, तो पहले प्रकार का होगा, और चर एक्स और वाई में दो समीकरण है तो दूसरे प्रकार का होगा। केवल और केवल यहाँ पे चर एक्स और वाई में एक ही समीकरण है तो पहले प्रकार का है। तो पहले प्रकार में क्या होता है बताइए, पहले प्रकार में प्रतिच्छेद बिंदु नहीं निकाले जाते हैं, दूसरे प्रकार में प्रतिच्छेद बिंदु निकाले जाते हैं। ये जानकारी आपको होना चाहिए। और हमने बताया था पूरे पार्ट में दिया गया वक्र आपको लेके चलना है। वक्र की पहचान यही होती है कि चर एक्स और वाई में दो या दो से ज़्यादा घात मिलेगी, या तो एक चर पे मिलेगी दो या दो से ज़्यादा, या तो दोनों पे मिल जाए। तो यहाँ पे देखो वाई पे दो घातें हैं, एक ना एक चर पे मिल जाएगी दो या दो से ज़्यादा घात, तो ये वक्र है। तो वक्र अगर नाम दिया गया तो यहाँ पे लिख लो परवलय, ठीक है। अब इसे समीकरण एक डाल दो। ये परवलय किसके रूप का है, वाई स्क्वायर बराबर प्लस का फोर ए एक्स। तो मेरे प्यारे बच्चों इसका शीर्ष तो आपको पता ही है जीरो कामा जीरो। ये इसलिए लिखते हैं शीर्ष क्योंकि परवलय का जो पीछे का हिस्सा घूमेगा ना वो जीरो कामा जीरो से घूमेगा, कहने मतलब है मूल बिंदु से घूमेगा उसका पीछे का हिस्सा। अब यहाँ पे रेखा बताइए x बराबर कितना है, तीन, ठीक है। डेटा लिखने के बाद तुरंत ही डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम इसलिए बनाते हैं क्योंकि लिमिट हमें चाहिए होती है, ठीक है। देख लो ये x अक्ष है और यहाँ पर x डैश कर लो, ये y अक्ष है और यहाँ पर y डैश कर लो। मेरे प्यारे बच्चों अब परवलय में ये देखना है कि किस चर में विषम घात है। यहाँ पर समघात मिली, इस पे विषम मिली है, चर यक्स पे मिली है विषम। तो जिस चर पे विषम घात मिल जाए उसी अक्ष पे परवलय बनता है। तो यहाँ पर देखो ये प्लस है तो धनात्मक यक्स अक्ष पे ही परवलय बनेगा। ये ट्रिक है, ये पूरे यूट्यूब पे कोई नहीं बता सकता। वो पचास रुपए के टीचर हैं वो तो जानते ही नहीं है ये जो हम बता रहे हैं। जिस चर पे विषम घात मिल जाए, चाहे एक घात हो, चाहे तीन हो, चाहे पांच हो, इतना ध्यान रखना, चाहे सात हो, तो विषम घात जिस चर पे है उसी अक्ष पे आपको डायग्राम बनाना है। तो विषम घात मिली है चर एक्स पे और यहाँ पे प्लस है तो धनात्मक एक्स अक्ष पे ही ये बनेगा परवलय, ठीक है। अब x बराबर तीन ये रेखा खींचना है, किसके समांतर खींची जाएगी, वाई अक्ष के समांतर। तो अंदाज से खींचना है, x बराबर तीन जो रेखा है वाई अक्ष के समांतर खींची जाएगी, अंदाज से आपको खींचना है। तो हमने यहाँ पर x बराबर तीन खींच ली, तो यहाँ पर बिंदु क्या आएगा, तीन कामा जीरो आएगा। अब उसने यही बोला है परवलय और रेखा से घिरे, परवलय और रेखा से घिरे, तो ये घिरा है, परवलय और रेखा से ये घिर गया है, ठीक है। इसका आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो मेरे प्यारे बच्चों पीछे का हिस्सा जो है कहाँ से घूमेगा, पहले ही बताया था जीरो कामा जीरो से, ठीक है। अब पट्टी काट लो, पट्टी का ऊपर का जो हिस्सा होता है मेरे प्यारे बच्चों, पट्टी का ऊपर का हिस्सा जो होता है चर एक्स और वाई में जो समीकरण होता है उसी से छूलेगा, और नीचे का जो हिस्सा होता है पट्टी का अक्ष से छूलेगा, और जिस अक्ष पे बिंदु है उसी अक्ष पे छूलेगा नीचे का हिस्सा। तो एक्स अक्ष पे बिंदु है तो एक्स अक्ष पे छुला, और ऊपर का हिस्सा जो है चर एक्स और वाई में जो समीकरण है उसी से छुलेगा। तो ऊपर का हिस्सा किससे छुला है, ये परवलय है वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, इससे छुला। नीचे का हिस्सा किससे छुला, जिस अक्ष पे बिंदु है, तो एक्स अक्ष पे बिंदु है वहीं पे छुलेगा। ये ट्रिक है, पट्टी काटने की। ये भी कोई नहीं बताता है पट्टी कैसे काटी जाती है। बहुत से टीचर कहते हैं आइए हमने रटा है आप भी रटिए। रटने का काम नहीं है मेरे पास, आपको समझ के ही गणित पढ़ना है। अब देखो अभीष्ट क्षेत्र फार्मूला बोलो, पट्टी अगर काटी है आपने यहाँ पर एक्स अक्ष पे तो फार्मूला लगेगा ए से बी, देखो डी एक्स है तो डी एक्स लिख दो, और इसका अपोजिट चर क्या है, डी एक्स के अपोजिट वाई चर है तो वाई डी एक्स का फार्मूला लगेगा, ठीक है। अब मेरे प्यारे बच्चों आपको दो का गुणा करना है, क्योंकि आप इसका निकालोगे, निकालोगे ना, दो का गुणा कर दो, नीचे वाले का भी निकल आएगा, ठीक है। और लिमिट कैसे आप लेना है, डी एक्स है ना, डी एक्स के जो पहले बिंदु है वहाँ से लोअर लिमिट मिलेगी और डी एक्स के बाद में जो बिंदु है वहाँ से अपर लिमिट मिलेगी। मतलब चर एक्स की लिमिट चाहिए, क्योंकि यहाँ पे डी एक्स है तो चर एक्स की लिमिट यहाँ से मिलेगी, भुज जीरो मिलेगा, ठीक है, और बाद वाले बिंदु से भुज तीन मिलेगा, ठीक है। अब y का मान यहाँ से रख लो समीकरण एक से, तो चार एक्स आ जाएगा रूट में, और यहाँ पे लिख दो जहाँ से आपने रखा है उसका नाम भी बता दो, समीकरण एक से, ये ज़रूर बताया करो ये कहाँ से आपने मान रखा है, ठीक है। एक भी नंबर नहीं कटेगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं। अब समाकलन ही करना है, थोड़ा रेबिट फाइल ले लेते हैं इसको। अब आपको क्या करना है, आगे बढ़ना है। तो मेरे प्यारे बच्चों रूट से बाहर चार निकलेगा, दो दो पहले से बाहर है, ठीक है, तो रूट के अंदर एक्स ही बचेगा, जीरो से तीन है लिमिट और डी एक्स, ठीक है। अब इसका समाकलन कर लो, एक्स की घात तीन बटे दो और दो बटे तीन, जीरो से तीन, ठीक है। अब आठ बटे तीन, अपर लिमिट रख लो, तीन की घात तीन बटे दो माइनस जीरो की घात तीन बटे दो। आगे बढ़ते हैं, आठ बटे तीन, ठीक है। अब इसे कैसे लिख लो, थ्री रूट थ्री लिख लो, एक, जैसे इसे हमने कैसे लिखा, तीन बटे दो को एक प्लस एक बटा दो, एक घात ऐसे रखी, आधी घात रूट कर लिया, यहाँ पे जीरो आएगा, ठीक है। अब इसके बाद में तीन से तीन काट दो, आंसर शीट आ गई। इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर तीन से तीन काट दो, आठ रूट तीन, यहाँ पे लिख दो वर्ग इकाई, ये आंसर शीट आ गई है, ठीक है। जल्दी इतना नोट करो, आगे बढ़ते हैं। अगले प्रश्न की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। तो नंबर चेंज कर लो, नंबर कौन सा है, नमे का खा है। चलो भाई यहाँ पे हम नंबर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। आप लोग तब तक पढ़ लो।
यहाँ पर इसको हम रफ कर देते हैं क्योंकि ये प्रश्न जो लास्ट वाला है थोड़ा सा लॉन्ग है, इसको हम बढ़िया तरीके से आपको बताएंगे क्योंकि आठ नंबर की बात है और आठ नंबर में बहुत ज़्यादा ये पूछा भी जाता है। तो हम आपको बताएंगे डीपली करना कैसे है, थोड़ा सा लॉन्ग है, आपको समझना ज़रूर है। बच्चे कमेंट कर रहे थे ये प्रश्न बता दीजिए, तो ये आ चुका है भाई, देख लो, सिद्ध कीजिए इतना बराबर इतना, ठीक है। तो आपको एल एच एस लेके चलना है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं एल एच एस आई बराबर लिमिट है जीरो से infinite log x plus one upon x और डी एक्स के अपॉन है वन प्लस एक्स स्क्वायर। मेरे प्यारे बच्चों, हमने आपको पार्ट दो में पार्ट दो में एक टेबल बनवाई थी। टेबल में बताया था आपको जैसे a square plus x square root में मिल जाए या फिर a square plus x square ऐसे ही एक घात में मिल जाए, तो हमने बताया था पुट एक्स बराबर ए टेन थीटा या एक्स बराबर ए कोट थीटा, यही बताया था। तो चाहे ये मिल जाए चाहे ये मिल जाए, एक और देख लो a square plus x square तीन बटे दो, चाहे ये मिल जाए, तो ये व्यंजक है, आपको ध्यान रखना है। टेबल हमने बनवाई थी, बहुत सारे व्यंजक लिखवाए थे, अलग अलग व्यंजक पे अलग अलग हमको मानना पड़ता है। तो x बराबर ए टेन थीटा इसमें रखेंगे क्योंकि यहाँ पे मिल गया वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो हम इस पर काम करेंगे और इस पर क्या करेंगे, होमवर्क डाल देते हैं। आप लोग करना एक और थीटा पे हंड्रेड परसेंट प्रश्न लगेगा। तो हम क्या करेंगे, प्रश्नावली सात दशमलव दो है ना, प्रतिस्थापन विधि यूज करेंगे। वो प्रतिस्थापन विधि एक ऐसी विधि है चर को चेंज कर देती है, तो इसीलिए यहाँ पे लिखना पड़ेगा प्रतिस्थापन विधि से आपको यहाँ पे मानना पड़ेगा x बराबर ए टेन थीटा। मतलब यहाँ पर a square a square a square दिख रहा है, यहाँ पर वन है, ए का मान तो रखेंगे नहीं, केवल और केवल टेन थीटा रख लो। समझ में आ गया ना, जहाँ जहाँ एक्स है आपको कितना रखना है, टेन थीटा। अब अवकलन करो डी एक्स टेन थीटा क्या होगा, sec square theta d theta. जब आप प्रतिस्थापन विधि से मानते हो, मतलब चर को चेंज करते हो, तो आपको पता है लिमिट चेंज करना पड़ती है, लिमिट चेंज करना पड़ती है। तो लिमिट कैसे चेंज करते हैं, जब और तब से। चर एक्स की लिमिट है ये, यहाँ पे डी एक्स है तो एक्स बराबर इनफाइनाइट तब, ठीक है, जब इतना तब कितना, यहाँ पे रखो एक्स के स्थान पर इनफाइनाइट टेन थीटा। अब बताओ इनफाइनाइट कितने का मान होता है, रेडियन बताओ नब्बे का, टेन से टेन चला गया तो हमें थीटा का मान पता चल गया। अपर लिमिट चेंज हुई पाई बाई टू, मतलब इनफाइनाइट से चेंज हो गई पाई बाई टू में। अब फिर देखो जब x बराबर लोअर लिमिट क्या है जीरो, तब यहाँ से चेंज होती है लिमिट रखो अब बताओ कितने का मान होता है, जीरो, टेन जीरो का मान होता है। चलो टेन से टेन हटा दो तो लोअर लिमिट चेंज होके आई, जीरो है जीरो ही चेंज हो गई, ठीक है। अब उसको हम रफ कर देते हैं। आंसर शीट अपनी याद रखना, आंसर शीट याद रखना, पाई लॉग टू लाना है, क्या लाना है, पाई लॉग टू। चलो भाई आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों। यहाँ पे देख लो, आई बराबर लिख लो, लिमिट हो जाएगी जीरो से पाई बाई टू, जहाँ पे एक्स है कितना रखना है, टेन थीटा, यहाँ पे एक्स है रख दो, अपान में एक्स है रख दो, और यहाँ पर रख दो वन अपान वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा, और ये डी एक्स है, डी एक्स का मान रखो sec square theta d theta, तो यहीं पे रख लो sec square theta d theta, ठीक है। तो one plus tan square theta क्या होता है, sec square theta, sec square theta में कन्वर्ट करके ऊपर वाला कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आई बराबर जीरो से pi by two log tan theta, इसे क्या कर लो, इन्वर्स कर लो, टेन का कॉट होता है, तो sec square theta upon sec square theta और d theta, one plus tan square theta sec square theta होता है, ठीक है, कैंसिल कर लो। आई बराबर जीरो से पाई बाई टू। अब इसके आगे कैसे हल करोगे, आपको कहीं दिख जाए टेन थीटा प्लस का कॉट थीटा, ये हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन आपको ध्यान रखनी है। टेन थीटा चाहे प्लस दिख जाए चाहे माइनस दिख जाए, ये हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन है। तो चाहे बीच में प्लस दिख जाए चाहे माइनस दिख जाए, आपको साइन और कॉस में चेंज करना है, कहीं दिख जाए साइन और कॉस में चेंज करके ही कैलकुलेशन आगे बढ़ाना है, इतना ध्यान रखना है। ये फिक्स कैलकुलेशन है, चेंज नहीं होती है। तो लॉग यहाँ पर हम चेंज करेंगे sine theta upon cos theta, यहाँ पर भी चेंज करो, कॉट होता है कॉस अपॉन साइन थीटा। अब लघुत्तम ले लो, लघुत्तम ले लो, फार्मूला बनेगा। देखो हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन आपको बताई थी, क्यों बताई थी, क्यों फार्मूला बनता है। तो यहाँ पे लघुत्तम जैसे ही लेंगे तो sine square theta plus cos square theta formula बन जाएगा, वन हम रख देंगे। तो आई बराबर देख लो जीरो से पाई बाई टू लॉग, लघुत्तम हमने लिया साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा, इसका इसमें इंटू करो तो क्या मिलेगा साइन स्क्वायर थीटा, इसका इसमें इंटू करो तो क्या मिलेगा cos square theta d theta. तो ऊपर मिल गया हमको वन, ठीक है, रखेंगे log one upon sine theta into cos theta, ठीक है, डी थीटा। अब ये कैलकुलेशन आपको ध्यान होगी, दो का गुणा करेंगे दो का भाग, क्योंकि फार्मूला बनाएंगे। तो यहाँ पर ब-, यहाँ पर बना अंश में तो आपने वन रख दिया, नीचे भी बनाएंगे, फार्मूला बनाएंगे, फिक्स कैलकुलेशन है, ठीक है, इतना नोट करो। अब आगे बढ़ते हैं, ये सब हम एल एच एस में ही लिखेंगे, थोड़ा रेबिट फाइल ले लेते हैं इसको और आगे बढ़ते हैं।
तब तक उतना नोट करो, आगे बढ़ते हैं। आई बराबर जीरो से पाई बाई टू, हम दो का गुणा कर देंगे, दो का भाग कर देंगे, फार्मूला बन गया। तो आई बराबर जीरो से pi by two log, formula बोलो कौन सा है ये, sine two theta, sine two theta ये फार्मूला है, ठीक है। समझ में आया होगा, two sine theta into cos theta, sine two theta होता है। यहाँ पे फार्मूला लगा लो, लॉग एम अपान एन बराबर होता है log m minus log n, ठीक है। ये फार्मूला यहाँ पे लग जाएगा। जीरो से pi by two log two minus का लॉग साइन टू थीटा। अब कितने पद देख रहे हैं, दो पद देख रहे हैं, दोनों का अलग अलग समाकलन करो मेरे प्यारे। इसका करेंगे ना, ये आगे आ जाएगा जीरो से पाई बाई टू, ठीक है, और डी थीटा। इसका करेंगे, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लॉग साइन टू थीटा। इसका मेरे प्यारे बच्चों अलग से समाकलन करना पड़ेगा, क्योंकि प्रश्न के अंदर प्रश्न मिल गया है। ये प्रश्न आपने तैयार किया होगा, बताते हैं इसकी आंसर शीट डायरेक्ट भी बता देंगे और निकलवाएंगे। पहले इसको हम रफ कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। मेरे प्यारे बच्चों पहले इसका समाकलन कर लो। तो आई बराबर लॉग टू, इसका समाकलन अचर का थीटा होता है, लिमिट लगा लो। इसका समाकलन अभी नहीं करेंगे, अलग से करना पड़ेगा। Pi by two log sine two theta और डी थीटा। प्रश्न के अंदर प्रश्न बना है। चलो भाई, लॉग टू अपर लिमिट रखो यहाँ पे, फिर माइनस के बाद में लोअर लिमिट रखो। जीरो से pi by two log sine two theta d theta, ठीक है। यहाँ से आंसर शीट कितनी मिली पहले पद में, आई बराबर pi by two log two minus zero से pi by two log sine two theta और डी थीटा। इसे समीकरण एक डालो, क्योंकि प्रश्न के अंदर प्रश्न मिला है। इसकी आंसर शीट शायद आपको याद होगी, बताते हैं। फोर जी ट्रिक से हमने आपको बताई थी आंसर शीट, जीरो से pi by two log sine two theta d theta. मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या करते हैं, एक का गुणा करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर गुणा करते हैं, अगर ये मैच हो जाता है, ठीक है, तो चाहो तो डायरेक्ट भी याद होगी यार। जैसे ये ट्रिक अगर सीखना है जो हम बता रहे हैं, कोण में क्या करते हैं, दो का गुणा या चार का गुणा करते हैं। हमने सात दशमलव ग्यारह प्रश्नावली जो सात दशमलव ग्यारह कंप्लीट करवाई, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट एक क्लास हमने ली थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास ली थी, वहाँ पे सारे के सारे फोर जी ट्रिक से आंसर शीट बता दी थी। तो यहाँ पे डायरेक्ट सीख लो, लिमिट जो होती है वही आपको निगेटिव की रख लेना है और लॉग टू, ठीक है, डायरेक्ट आपको पता होना चाहिए। समझ में आ गया ना, ठीक है। जैसे हम जो ट्रिक बता रहे थे वो अभी बता रहे हैं, log sine theta d theta, ठीक है। <coughs> हम जो ट्रिक बता रहे थे वो आपको सिखा रहे हैं। जैसे कोण कितना भी हो, एक का गुणा नहीं दो का गुणा करना है, ठीक है, गुणांक लेना है, थीटा का गुणांक वन हुआ तो ये मैच हो जाता है नीचे वाला, जैसे मैच हुआ minus pi by two log two. यहाँ पर जो ट्रिक है वो फिट नहीं बैठ रही थी, ये आपको अलग से ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे फिट बैठ गई। एक और है यहाँ पे बता देते हैं, नंबर तीन, जीरो से pi by two log cos theta d theta. Trick क्या है, यहाँ पर आपको दो का गुणा करना है, इसका गुणांक लेना है, थीटा का गुणांक एक है, जैसे यहाँ पर एक मिला था ऐसे यहाँ पे दो का गुणा करो, ये नीचे वाली लिमिट मैच हो जाती है, मैच हो जाती है तो डायरेक्ट आपको लिख देना है minus pi by two log two. इसके लिए ट्रिक जो है यूज नहीं होती है, <clears throat> इसको अलग से ध्यान रखना है। इसका जो है, जैसे ये दो और तीन सेम है साइन और कॉस के लिए। आप कह रहे हो कि सर जैसे साइन टू थीटा है कॉस टू थीटा में होता है, तो हम आपको बताते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, ये दो हम रफ कर रहे हैं, इसकी तो फोर जी ट्रिक है, लेकिन इसकी भी अलग से आपको ध्यान रखना है, इसमें ट्रिक काम नहीं करती है। इसका नंबर जो भी है, जैसे यहाँ पर एक है दो ही डाल देते हैं, वो तो रफ कर चुके हैं। जीरो से pi by two log cos two theta और d theta minus pi by two log two. मेरे प्यारे बच्चों ये प्रश्न कभी नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये गलत है, ये लगता ही नहीं है। कॉस टू थीटा अगर है तो आंसर ही निकलती नहीं है, केवल ये एक ही क्वेश्चन है लॉग साइन टू थीटा, क्योंकि इसमें ट्रिक फिट नहीं बैठ रही है। तो यही प्रश्न minus pi by two log two देता है, ये नहीं देता है। आप चाहो डायरेक्ट याद कर लो, लेकिन लगाओगे बेसिक से तो निकलती नहीं है। तो ये अलग से ध्यान रखना, इसमें ट्रिक काम नहीं करती है। तो अगर हम यहाँ पर क्या कर दें, minus pi by two log two रख दें तो प्लस का pi by two log two, तो नब्बे नब्बे क्या मिल जाएगा, नब्बे नब्बे जोड़ोगे एक सौ अस्सी नहीं मिलेगा, pi log two answer sheet आ जाएगी, आर एच एस आ गया। लेकिन आपको डायरेक्ट नहीं रखना है क्योंकि आठ नंबर की बात है, तो आपको लगा के ही आंसर शीट निकालना है। तो आठ नंबर की बात है, अलग से हम लगवाते हैं, ये बहुत जगह हम इसे लगवा चुके हैं। तो इसे I one हम क्या करेंगे, सपोज, मतलब यस ए वाई का मतलब क्या होता है, सपोज that, हम बता देते हैं, यहाँ पे देख लो, सपोज that, ये यस है, सपोज that होता है मान लो कि, सपोज that का मतलब क्या होता है, मान लो कि। तो ऐसे वाई से हम लिखते हैं, ऐसे वाई शॉर्ट में लिखते हैं। ये भी नहीं जानते जो पचास रुपए के टीचर हैं, ये भी नहीं जानते हैं। चलो हम तो जानते हैं, हम आपको बताते हैं। तो I one अलग से सॉल्व करेंगे, sine two theta d theta. मेरे प्यारे बच्चों आपको कहाँ पे देखना है, यहाँ पर कोण देखना है। देखो यहाँ पर टू थीटा है, ठीक है, जैसे यहाँ पे थीटा होता तो हम प्रगुण चार लगा देते हैं। जितनी हमने यहाँ पर आपको बताए प्रश्न जो आंसर से डायरेक्ट आपको पता है, प्रगुण चार से ही लगाए जाते हैं। तो अगर यहाँ पे थीटा होता डायरेक्ट हम प्रगुण चार लगा देते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे टू थीटा दिख रहा है। अगर टू थीटा दिख जाए, चाहे थ्री थीटा दिख जाए, चाहे फोर थीटा दिख जाए, तो आपको टी मानना है। क्या मानना है, टी, इतना ध्यान रखना है। थीटा अगर है तो कुछ नहीं मानना है, two theta, three theta, four theta, five theta, मतलब कोण का दुगुना तिगुना चौगुना मिल जाए तब आपको प्रतिस्थापन विधि से उसको टी मान लेना है, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, प्रतिस्थापन विधि का यूज करेंगे। तो प्रतिस्थापन विधि से हम क्या करेंगे, मान लेते हैं टू थीटा बराबर टी, अवकलन करो। अब प्रतिस्थापन विधि यूज कर रहे हो तो लिमिट चेंज करना पड़ेगी जब और तब से। चलो उतना नोट करो, इसको हम रफ कर देते हैं, थोड़ा रेबिट फाइल ले लेते हैं इसको, ये रफ हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। जब और तब, जब x बराबर, जब x बराबर मेरे पास पाई बाई टू है तब थीटा का मान कहाँ से निकालोगे, मीन्स टी का मान निकालेंगे। रखो जहाँ पे टिक लगाया है, two into pi by two बराबर टी, दो से दो कट गया, टी का मान पाई आ गया। जब और तब से ही लिमिट आपको चेंज करना है। जब x बराबर लोअर लिमिट देख लो जीरो है, तब रख लो यहाँ पे जहाँ पे थीटा है ना, मीन्स यहाँ पे थीटा कर लो, ठीक है। थोड़ी मिसप्रिंट थी, यहाँ पर जो भी है थीटा की लिमिट है, तो थीटा बराबर पाई बाई टू पे टी की लिमिट निकालो, फिर थीटा बराबर जीरो पे टी की लिमिट निकालो, तो जीरो बराबर टी, हमें ये पता चल गया जीरो से पाई लिमिट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, I one equal zero से पाई लॉग साइन टी, और डी थीटा का मान यहाँ से निकालो, कितना आएगा, डी टी अपॉन टू, ठीक है, तो डी टी अपॉन टू। अब आगे बढ़ते हैं, I one equal one upon two आगे ले लो। अब टी से डायरेक्ट ही हम एक्स में चेंज कर लेते हैं, कौन सा है प्रगुण बताइए। प्रगुण पी जीरो से डायरेक्ट ही टी से एक्स में चेंज हो जाता है चर प्रगुण पी जीरो से, ठीक है। अब अब यहाँ से क्या करना है, प्रगुण चार लगाना है, लेकिन लगेगा नहीं, लिमिट यहाँ पे पाई बाई टू होना चाहिए तभी प्रगुण चार लगता। अब बताइए हमें क्या करना है, लिमिट का आधा करना है। कौन सा प्रगुण है, प्रगुण छः है, लिमिट का आधा करता है। तो देखो यहाँ पे क्या करना है, प्रगुण छः का यूज करना है। तो एफ एक्स बराबर यहाँ पे ले लेना है लॉग साइन एक्स, ठीक है। बताते हैं यहाँ पर, इसको हम रफ कर देते हैं। समीकरण एक ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि यहीं पर हम मान रखेंगे निकाल के। चलो इतना रफ हो गया ना, ठीक है। मेरे प्यारे बच्चों हमने क्या बताया था, पी सिक्स से देखो जीरो से two a f x d x, अगर ना याद हो हम बताते हैं। यहाँ पे क्या होता है, जीरो से टू, जीरो से टू ए है, लिमिट का आधा होता है एफ एक्स डी एक्स। यहाँ पे क्या होता है, f two a minus x बराबर एफ एक्स होता है, और एक आंसर शीट जीरो आती है। कब आती है, जब ये माइनस आता है एफ एक्स, ठीक है। कहने मतलब है जब एफ एक्स प्लस आ जाए, फलन प्लस का आ जाए तो लिमिट का आधा होता है, दो का गुणा होता है। जब एफ फलन की आंसर शीट माइनस की आती है तो जीरो आती है आंसर शीट। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, हाँ एफ एक्स बराबर ले ही लिया है लॉग साइन एक्स। अब आपको क्या करना है, एक्स रिप्लेस करना है। किससे रिप्लेस करना है, पाई माइनस एक्स, ठीक है। जैसे यहाँ पे टू ए था, टू ए में से एक्स को माइनस किया था तो यहाँ पे टू ए माइनस एक्स आया। मेरे पास पाई है, पाई है, पाई ले लो और फलन का एक्स ले लो, तो एक्स के स्थान पे पाई माइनस एक्स आपको रखना है। तो यहाँ पे देख लो एफ एक्स बराबर लॉग, तो यहाँ पर भी रखो, जहाँ जहाँ एक्स है आपको पाई माइनस एक्स रखना है, ठीक है। लॉग तो हो ही गया है, sine pi minus x log sine एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, मतलब द्वितीय चतुर्थांश में ही ये मिल जाएगा। बताते हैं एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा द्वितीय चतुर्थांश में मिलेगा। अब द्वितीय में साइन और कॉसिक प्लस रहते हैं, बाकी सारे माइनस रहते हैं, तो ठीक है साइन प्लस हो गया। अब बताओ लॉग साइन एक्स किसके बराबर है, एफ एक्स के बराबर है, तो हमें प्लस का एफ एक्स मिला है, क्या मिला, प्लस का एफ एक्स मिला है। अब बताओ क्या करोगे, pi f pi minus x बराबर प्लस का अगर एफ एक्स मिला है तो प्लस का एफ एक्स पे क्या होता है, दो का गुणा हो जाता है इसमें और लिमिट का आधा हो जाता है। टू है, टू ए है तो ए हो जाता है, पाई है तो पाई बाई टू आपको करना है। तो I one बराबर हमने दो का गुणा कर लिया, लिमिट इतनी कर ली, ठीक है, लॉग साइन एक्स और डी एक्स, समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे लिख दो प्रगुण पी सिक्स से, ठीक है, ये आपको प्रगुण याद रखना है। अब दो से दो काट लो, तो I one बराबर जीरो से pi by two log sine x और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। इसे समीकरण नंबर दो डालो, क्योंकि एक समीकरण डाल ही चुके हो, वहीं पे मान रखना है इसका निकाल के। अब पाई बाई टू हो गई लिमिट। अब आपको गुणधर्म मीन्स प्रगुण चार से आगे बढ़ाना है, तो चार से आगे बढ़ाना है, एक्स के स्थान पे क्या रखना है, pi by two minus x, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों ये ट्रिक है, लिमिट को जोड़ते हैं और x minus करके x को चेंज करते हैं। x के स्थान पर ये सिंबल होता है, x के स्थान पर pi by two minus x रखने पर, तो I one क्या हो जाएगा, जीरो से pi by two log sine ninety minus का x और डी एक्स, और आगे इसके लिख दो यहाँ पे प्रगुण पी चार से, ठीक है, साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। अभी ये ख़त्म नहीं हुआ है, थोड़ा सा लॉन्ग है। आठ नंबर की बात है, रबड़ खिंच रही है, रबड़ खिंच रही है, जितनी भी यहाँ पे रबड़ खिंच जाए लास्ट में टूटेगी, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे रबड़ खिंच रही है, चाहे जितनी रबड़ खिंच जाए लास्ट में तो रबड़ टूटती ही टूटती है। तो यहाँ पे टूटेगी ये रबड़, खींचने दो। तो जीरो से pi by two log cos x d x, अब इसे क्या डाल दो, समीकरण नंबर तीन। अब आपको जोड़ लेना है, जोड़ते तब हैं, बहुत से बच्चे कहते हैं सर प्रगुण चार के बाद समीकरण को जोड़ा जाता है, ऐसा नहीं है, जोड़ते तब हैं या तो फार्मूला बनता हो या फिर कुछ ना कुछ कटता हो, तभी जोड़ते हैं। तो यहाँ पे फार्मूला बन जाएगा, जोड़ लो। देखो बताते हैं कौन सा फार्मूला बनेगा, पहले जोड़ लो। समीकरण दो व तीन को जोड़ने पर, चलो भाई जोड़ लो, तो I one plus I one बराबर के मेरी तरफ जोड़ो, बराबर के उस तरफ, बराबर के उस तरफ क्या होता है, समाकलन और डी एक्स कॉमन होता है, एक बार लिखना है, केवल बराबर के उस तरफ फलन को जोड़ा जाता है, मतलब लॉग साइन एक्स और लॉग कॉस एक्स, इनको जोड़ना है, इतना ध्यान रखना है। समाकलन और डी एक्स एक बार लिखा जाता है, लॉग साइन एक्स प्लस का लॉग कॉस एक्स, ठीक है। तो टू I one हो जाएगा बराबर में जीरो से पाई बाई टू लॉग, यहाँ पे लगा लो लॉग एम एन का फार्मूला, क्योंकि फार्मूला बनेगा ना, ये बन गया formula sine theta into cos theta, दो का गुणा करो दो का भाग करो, फार्मूला बन जाएगा, ठीक है, sine x into cos x, दो का गुणा ऊपर दो का गुणा नीचे, और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, उस तरफ जल्दी नोट कर लो, थोड़ा रैपिड फायर ले लेते हैं इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो टू आई वन, यहाँ पे I one कर लो, ठीक है, I one चल रहा है, तो टू I one zero से पाई बाई टू लॉग, ऊपर बन गया साइन टू एक्स बटे में दो, यहाँ पे डी एक्स, तो टू I one बराबर जीरो से पाई बाई टू, जीरो से pi by two log m minus का लॉग एन, यहाँ पे फार्मूला लगा लिया लॉग एम बटे एन बराबर लॉग एम माइनस का लॉग एन होता है, ठीक है। ये फार्मूला हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया। आगे बढ़ते हैं, तो टू I one बराबर जीरो से पाई बाई टू, दो पद है, दोनों का अलग अलग समाकलन करो, इसका अलग करो और इसका अलग, यहाँ पे लॉग टू आगे ले लो, जीरो से पाई बाई टू और डी एक्स, ठीक है। अब मेरे प्यारे बच्चों ये, ये बताओ, ये आप समीकरण जो एक बनाया था ना, समीकरण एक, समीकरण एक से आप अलग आपको लेके चलना था और आप लेके भी चले थे, तो इसे I one बोलेंगे। देख लेना, रफ कर चुके हैं, यही लेके चले थे हम, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं I one, ठीक है, और माइनस का लॉग टू, ये पूरा पूरा प्रश्न बन गया है। स्टार्टिंग में यही तो लेके चले थे जब समीकरण एक डाला था, समीकरण एक के बाद I one लिखा था इसे, ठीक है। अब इसका बताओ अचर पद का एक्स, ठीक है, टू I one minus का I one बराबर, यहाँ पे बताओ log two upper limit minus के बाद में लोअर लिमिट, तो घटा दो I one बराबर यहाँ पे कितना आएगा माइनस का pi by two log two, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं जहाँ पर ये I one लिखा है, ठीक है, क्या लिख देते हैं समीकरण एक से, समीकरण एक में हमने माना था I one S A Y करके, ठीक है, उतना नोट कर लो। अब आगे बढ़ते हैं, अब ये I one का मान रख दो, किसमें रखना है समीकरण एक में, तो यहाँ पे लिख दो I one का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक बताओ क्या था, समीकरण एक क्या था, आई बराबर pi by two log two minus, समीकरण एक में आपने I one माना था, ठीक है, Pi by two log two, रख लो मान I one का यहाँ से, तो क्या निकला, minus pi by two log two निकला, ठीक है। चलो भाई माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो आई बराबर pi by two log two, minus minus plus pi by two log two. अब बताओ नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, कहने मतलब है लॉग टू कॉमन ले लो, क्या ले लो, लॉग टू कॉमन ले लो। अब जोड़ दो, नब्बे नब्बे क्या होगा, एक सौ अस्सी, जोड़ लो, ठीक है। अब बताओ आंसर शीट। अब आइए बहुत देर के बाद, ये लॉन्ग क्वेश्चन है लेकिन सरल है, आठ नंबर की बात है तो लॉन्ग तो होगा ही होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों ये जो सेट है सिक्स कंप्लीट हो गया, पूरा कंप्लीट हो गया। अब अगली क्लास में 2018 का एक ही सेट बचा है, सेट सेवन, वो भी कंप्लीट करवा देंगे। अगर ये मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्कल में। मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, धन्यवाद।